बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सज्जाद अहमद की तरफ से सबको सलाम पहुँचे। Visual Basic का चैप्टर नंबर टेन और उसका ये लेक्चर नंबर फोर्टी सिक्स है। इसमें हम चैप्टर नंबर एट और चैप्टर नंबर नाइन को कवर नहीं करेंगे, इसलिए चैप्टर नंबर टेन स्टार्ट किया है। चलें स्टार्ट करते हैं। After watching this video you will be able to answer this question. Event procedure is occurs on any events, yes or no. Functions code is automatic run code, yes or no. Sub procedure is called when its name is right, yes or no. Chapter number ten में हम देखेंगे सब प्रोसीजर्स क्या चीज़ होती है, फंक्शन प्रोसीजर क्या चीज़ होती है और मॉड्यूल्स क्या चीज़ होती है। इन सबको मैं घर में मौजूद मुख्तलिफ़ चीज़ों की एग्जांपल के साथ बयान करने की कोशिश करूँगा ताकि आपको आसानी से समझ आ जाए। उन एग्जांपल के साथ जो जो हमारी डेली लाइफ में या हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में देखते हैं। स्ट्रक्चर्स प्रोग्रामिंग। स्ट्रक्चर प्रोग्रामिंग ये एक तकनीक है प्रोग्रामिंग के अंदर, जिस तरह हमने चैप्टर वन में देखा था, जिसके अंदर हमने बयान किया था हाई लेवल लैंग्वेजेस और उसके अंदर जो हमने तकनीक देखी थी उसको तीन हिस्सों में डिवाइड किया गया था चैप्टर नंबर वन के अंदर। पहला था procedural languages, object oriented languages और नॉन प्रोसीजरल लैंग्वेजेस। और जो प्रोसीजरल लैंग्वेजेस हैं उनमें ये आती हैं स्ट्रक्चर प्रोग्रामिंग। असल में स्ट्रक्चर प्रोग्रामिंग एक तकनीक है, जिस तरह एक ऊप भी एक तकनीक है। एक्चुअली प्रोग्रामिंग के अंदर प्रोग्राम लिखने की मुख्तलिफ तकनीक पाई जाती हैं। एक तकनीक ये है कि आप मैनुअली हर चीज़ लिखते जाओ लिखते जाओ, line by line line by line. दूसरी बात यह है कि आप उसके स्ट्रक्चर बना लो, जिस तरह हम अब पढ़ने लगे हैं। और तीसरी बात क्लासेस बना लो, जो एक अलग कंसेप्ट है ऊप का, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का। तो जो हम अब पढ़ने लगे हैं ये एक स्ट्रक्चर प्रोग्रामिंग की एग्जांपल होगी। चलें इसको स्टार्ट करते हैं। Structure programming is a programming method in which long programs is divided into small blocks of code. यानी कि ऐसी तकनीक है जिसके अंदर हम लंबे या बड़े प्रोग्राम को छोटे छोटे ब्लॉक में डिवाइड कर देते हैं। Each block has unique name और हर ब्लॉक का एक यूनिक नेम होगा। Can be use again and again, और उस ब्लॉक को हम दोबारा दोबारा इस्तेमाल भी कर सकेंगे।
यानी कि आप एक तरह की एक चीज़ बना के रख लेंगे तो उसको बार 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 बार, मसलन किसी चीज़ को प्रिंट करने का एक फंक्शन है तो बार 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 हम बजाय के उसको लिखें, बल्कि एक दफ़ा ही हम प्रिंट का एक फंक्शन डिफाइन करके रख देंगे और उसको ही बार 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 कॉल कर लेंगे बजाय के लिखने के। एक और एग्जांपल है, जैसे हमने साइन की वैल्यू निकालनी है या कॉस की लेनी है या टेन की लेनी है, तो बजाय कि हम उसको, बजाय कि उसके हाँ कि हम बार बार साइन का फंक्शन लिखें, कॉस का फंक्शन लिखें, टेन का फंक्शन लिखें, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, हम एक दफ़ा लिख के रख देते हैं तो फिर उसको बार बार कॉल कर लेते हैं। तो ये एक छोटा सा कंसेप्ट है इसके मुतल्लिक कि हम बड़े को कैसे डिवाइड करते हैं और फिर उसको कैसे दोबारा अगेन रीयूज़ करते हैं। तो इस कंसेप्ट के आगे फिर इन्होंने चार चार टाइप के कोड ऑफ ब्लॉक बयान किए गए हैं, इनको वन बाय वन देखते हैं। सबसे पहले जो कोड ब्लॉक है इवेंट प्रोसीजर है। प्रोसीजर मतलब फंक्शन या छोटा सा कोड का block. Event procedure is a type of block that is attach to a particular event, यानी कि ऐसा ब्लॉक या ऐसा कोड का ब्लॉक जो किसी खास इवेंट के साथ अटैच है। फॉर एग्जांपल किसी ने क्लिक किया तो वो कोड चलेगा, या किसी ने पेज रीलोड किया तो वो इवेंट चलेगा, डबल क्लिक किया तो वो कोड जो है वो किसी न किसी इवेंट के साथ अटैच होते हैं, उन कोड्स को हम इवेंट प्रोसीजर कहते हैं। Event procedure type of block that is attach to a particular event, जो खास इवेंट से अटैच होते हैं। इवेंट मुख्तलिफ तरह के हैं, क्लिक एक इवेंट है, डबल क्लिक एक इवेंट है, माउस किसी चीज़ के ऊपर लेकर जाना वो भी एक इवेंट है, माउस किसी चीज़ से हटाना वो भी एक इवेंट है, कोई बटन दबाना, कोई की प्रेस करना कीबोर्ड से, ये भी एक इवेंट है, अप की की, डाउन की की, लेफ़्ट की की, राइट की की, ये जितने भी हम कोई भी इनपुट की तरह देना चाहते हैं वो सारे एक इवेंट कहलाते हैं। इसी तरह अगर हमने पेज को रीलोड किया ये भी एक इवेंट है, पेज को अगर क्लोज करना चाहें तो वो भी एक इवेंट है। तो इवेंट्स इस चीज़ को कहते हैं। It is executed whenever that event occur. तो ये जो कोड का ब्लॉक है ये तब भी अकर होगा जब कोई इवेंट अकर होगा, वो इवेंट जो इसके साथ अटैच था। एक तो ये पहली टाइप है। दूसरी टाइप है सब प्रोसीजर्स। पहला है इवेंट प्रोसीजर, दूसरा है sub procedure. Sub procedure is a type of block that is execute by the calling it with its name. तो ये तब ही कॉल होगा या रन होगा जब इसको इसके नाम से पुकारा जाएगा। It is also known as procedure. Sub procedure को हम सिंपल प्रोसीजर भी कह देते हैं। Function procedure. Function procedure is a type of block that is also executed by calling it. ये भी एक ब्लॉक जो है तब भी एग्जीक्यूट होता है जब इसको कॉल किया जाता है विद इन इट्स नेम, जो कि इसके नेम के साथ कॉल किया जाता है। It's additionally can return some value after processing. तो इसमें एडिशनली ये बात है कि ये एग्जीक्यूट होने के बाद कुछ ना कुछ रिटर्न भी करता है।
इसकी भी मैं एग्जांपल देता हूँ। Module, a module is a collection of procedure and functions. Module कह लें एक वसी चीज़ है जिसके अंदर अब प्रोसीजर्स और फंक्शन को रख दिया जाता है। It is just like a library of code. ये एक कह लें कि एक लाइब्रेरी है जिसके अंदर कोड्स ही कोड पड़े हुए हैं। Where the program store most frequently blocks of code. तो जो ज़्यादातर आपके कोड के ब्लॉक इस्तेमाल होते हैं वो उनको वहाँ रख दिया जाता है। These module can be use in many application. फिर इन मॉड्यूल को मुख्तलिफ एप्लीकेशन में इस्तेमाल किया जा सकता है, मुख्तलिफ सॉफ्टवेयर में इस्तेमाल किया जा सकता है। अब इन चारों की मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। इवेंट प्रोसीजर, यानी कि ऐसा प्रोसीजर जो किसी के इवेंट होने पे काम करे या ऐसा कोड। तो हमारे घर में एग्जांपल यही है कि जब हम कब बाहर जाकर देखते हैं कि कोई आया या नहीं आया, जब बाहर की बेल कोई बजाता है तो यानी कि कोई ना कोई इवेंट होता है तो हम मूवमेंट करते हैं कि बाहर जाकर देखें कोई आया या नहीं आया। यानी कि ये वाली मूवमेंट हमारी अटैच होती है बेल के साथ, इवेंट प्रोसीजर, यानी कि कोई इवेंट होगा तो हम कोई काम करेंगे, कोई इवेंट होगा तो कोई काम होगा। फिर उसके बाद सब प्रोसीजर की एग्जांपल आप इस तरह कह लें कि आप अपने छोटे बहन या भाई को कोई काम कहते हैं कि ये काम कर दो बस, यानी कि उससे कोई आप तवक्को नहीं कर रहे कि वो काम करने के बाद आके आपको कुछ रिटर्न भी करेगा। फिर उसके बाद फंक्शन प्रोसीजर, ऐसा प्रोसीजर या ऐसा फंक्शन जिसके अंदर आप किसी को कुछ कहते हैं, यानी कि आप छोटे बहन भाई को कुछ चीज़ कहते हैं कि ये लो, ये पैसे ले लो या ये काम कर दो, और उसका काम करने के बाद आके मुझे बताओ या आके मुझे बकाया पैसे दो या आके मुझे वो सामान ला के दे दो, यानी कि कोई ऐसा काम जिसका आपको रिटर्न भी कुछ मिलेगा तो हम उसको फंक्शन प्रोसीजर कहेंगे। और मॉड्यूल ऐसी चीज़ है जिसके अंदर कलेक्शन पड़ी हुई है मुख्तलिफ चीज़ों की। फॉर एग्जांपल अगर आप कोई चीज़ बनाना सीखते हैं यूट्यूब से या इंटरनेट से, तो बजाय कि आप बस बना के उस नॉलेज को आप वेस्ट कर दें अपने माइंड से, तो क्या इससे अच्छा यही है कि आप उन सब चीज़ों को एक छोटी सी खूबसूरत डायरी ले लें और उसके अंदर हर चीज़ को स्टेप बाय स्टेप्स लिख लें। लिखने के बाद उस डायरी को आप किचन में रख दें। इसका क्या फ़ायदा होगा कि कोई भी आपके बाद या आपकी गैर मौजूदगी में किचन में कोई आएगा तो वो उस रेसिपी को देख के खुद भी वो चीज़ बना लेगा। यानी कि एक प्रोसीजर पड़ा हुआ है, जिसने भी उसको इस्तेमाल करना है वो दे के अपना फ़ायदा कर सकता है। तो ये एग्जांपल होगी मॉड्यूल की, यानी कि एक बनी बनाई चीज़ या लिखी लिखाई चीज़ पड़ी हुई है, कोई भी आके उसको इस्तेमाल कर सकता है। सब प्रोसीजर, ये sub procedure is a block of code that perform some operation, यानी कि ऐसा कोड, कोड का ऐसा ब्लॉक जो कुछ फंक्शन को परफॉर्म करता है या कुछ काम परफॉर्म करता है। The code written in a sub procedure is execute only when it is called. तो इसको हम तब इस्तेमाल कर सकते हैं जब हम उसको कॉल करेंगे, यानी कि जब हम किसी से काम लेना है तो हम उसको बुलाएंगे या उससे राब्ता करेंगे या उसका नाम बोलेंगे या उससे बात करेंगे तो ही वो हमारा काम करेगा।
सेम यही हाल है कि हम अपने कोड को कॉल करेंगे या उसको बुलाएंगे या उससे बातचीत करेंगे तो ही वो काम करेगा। A sub procedure can be called any number of time by just writing its name. तो जो हमारा सब प्रोसीजर होगा हम उसको जितनी दफ़ा मर्ज़ी चाहें उसको बुला सकते हैं, उससे काम ले सकते हैं। सिर्फ करना क्या है, उसका नाम बस बुलाना है कि फ़लाँ मेरा ये काम कर दो। When a user define sub procedure is called, the control move in the sub procedure. कह रहा है कि जैसे ही किसी सब प्रोसीजर को कॉल किया जाता है तो जो हमारा प्रोग्रामिंग का कंट्रोल होता है, जो line by line line by line चल रहा होता है, वो मेन पेज से उठ के सब प्रोसीजर के अंदर चला जाता है। All statements of sub procedure are executed. जब सब प्रोसीजर के अंदर जितनी भी लाइन ऑफ कोड लिखी हुई हैं वो जब तक एग्जीक्यूट नहीं हो जाएंगी तब तक वो मेन के ऊपर वापस नहीं आएगा। जैसे ही वो लाइन तमाम एग्जीक्यूट हो जाएंगी जो सब प्रोसीजर के अंदर लिखी हुई हैं, तो वो control again move back to the point where the sub procedure was called. तो फिर वो कंट्रोल जो है वापस आएगा अपने मेन के ऊपर। फॉर एग्जांपल आप ये समझे इस तरह एक कंट्रोल जा रहा है, यानी कि प्रोग्रामिंग की लाइन लिखी हुई है वो उसको एग्जीक्यूट करता जा रहा है। यहाँ एक सब प्रोसीजर आ जाएगा, कोई भी एक सब प्रोसीजर आ गया तो वो क्या करेंगे, इसके अंदर एंटर हो जाएंगे सब प्रोसीजर के अंदर। इसके अंदर जितनी भी लाइन ऑफ कोड लिखा हुआ है वो उन सबको एग्जीक्यूट करेगा। जब ये सब लाइन ऑफ कोड एग्जीक्यूट हो जाएंगी तो वो फिर मेन के ऊपर जाएगा और फिर अपने जहाँ से एंड किया था वहाँ से स्टार्ट करना शुरू कर देगा। तो इसी तरह जाते जाते जितनी दफ़ा भी कोई सब प्रोसीजर आएगा पहले वो उसको तमाम को एग्जीक्यूट करेगा, उसके जितने अंदर जितनी भी लाइंस होंगे, और फिर वहाँ से जहाँ से उसने ख़त्म किया था वहाँ से स्टार्ट करके अपने मेन कंट्रोल को स्टार्ट कर देगा। तो इस तरह सब प्रोसीजर की एग्जांपल आप समझ सकते हैं। अब उसको लिखने का सिंटैक्स क्या है? The basic syntax of the procedure is as follow. एक प्राइवेट का लफ्ज़ लिखा जाता है जो कि रिजर्व्ड कीवर्ड है, और एक सब का लफ्ज़ लिखा जाता है जो कि रिजर्व्ड कीवर्ड है। सब ये शो करेगा कि ये एक सब प्रोसीजर है। फिर प्रोसीजर का नाम लिखा जाएगा, कोई भी, जैसे माई प्रोसीजर लिख सकते हैं आप पहली दफ़ा। फिर उसके अंदर कुछ पैरामीटर दिए जाते हैं और उसकी साथ टाइप दी जाती है। पैरामीटर क्या चीज़ है इसको भी हम आगे डिस्कस करेंगे। फिर उसके बाद ये पहली लाइन कंप्लीट होने के बाद उसके अंदर हम स्टेटमेंट्स लिखेंगे। एक स्टेटमेंट भी हो सकती हैं, एक से ज़्यादा भी हो सकती हैं, पाँच, छः, दस, बीस, सौ, जितनी हमने अपने रिक्वायरमेंट के मुताबिक लिखी होंगी वो तमाम स्टेटमेंट्स यहाँ एग्जीक्यूट होंगी और उसके बाद एंड सब प्रोसीजर हो जाएगा। तो ये इन्होंने डिस्क्राइब किया है कि इन लफ्ज़ों के मायने क्या हैं। प्राइवेट का क्या मतलब है? It indicates that the scope of the sub procedure. ये एक तरह के एक्सेस स्पेसिफायर होते हैं। ये तीन तरह के होते हैं, पब्लिक, प्रोटेक्टेड, प्राइवेट। यानी कि किसी भी चीज़ को एक्सेस करने के लिए उसके साथ जो कीवर्ड लिखा होता है वो ये बयान करता है कि ये किस लेवल की एक्सेस इसको हासिल है। अगर प्राइवेट लिखा हो तो उसका मतलब होता है इसको कोई भी एक्सेस नहीं कर सकता सिवाय वो जो इसका ऑथेंटिक पर्सन है। प्रोटेक्टेड ये ओप के अंदर कंसेप्ट आता है कि उसके अंदर ये बयान किया जाता है, और पब्लिक का मतलब है कि इसको कोई भी एक्सेस कर सकता है। जैसे हमारे इधर पब्लिक पार्क्स या पब्लिक प्लेसेस होती हैं वहाँ हर कोई जा सकता है, पब्लिक पार्क्स में, लेकिन अगर कोई प्राइवेट पार्क्स है, यानी कि किसी घर के अंदर है या किसी ने प्राइवेट बनाया हुआ है, तो वहाँ सिर्फ वही प्राइवेट बंदा, अथेंटिक पर्सन ही जा सकता है। सेम वही कंसेप्ट हमारी इधर प्रोग्रामिंग में ही है कि जो प्राइवेट होगा उसको हर कोई एक्सेस नहीं कर सकता, लेकिन जो पब्लिक है उसको हर कोई एक्सेस कर सकता है। Sub it is keyword that is use to declare a sub procedure. Sub ये बयान करेगा कि हमने अब वो सब प्रोसीजर स्टार्ट करना है। प्रोसीजर का नेम आ जाएगा, फिर पैरामीटर आ जाएंगे। Parameter are the value that are provide to the sub procedure. ये कुछ वैल्यू होती हैं जो कि सब प्रोसीजर को प्रोवाइड की जाती हैं। When it is called, जब उसको कॉल किया जाता है। End sub, it indicate the end of the sub procedure. End sub ये बयान करता है कि अब हमने जो प्रोसीजर स्टार्ट किया था वो ख़त्म हो गया है। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।
अगर कोई क्वेश्चन है कंप्यूटर साइंस के मुतल्लिक वो पूछे। दिए गए क्विज़ के आंसर कमेंट्स करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपनी क्लास वालों के साथ शेयर करें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सज्जाद अहमद की तरफ से सबको सलाम पहुँचे। Visual Basic का चैप्टर नंबर टेन और इसका लेक्चर नंबर फोर्टी सेवन है। After watching this video you will be able to answer this question. ये वीडियो देखने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि इन क्वेश्चन के आंसर कर सकें। Private means that this is not accessible to others, yes or no. Public means that can be called anywhere, yes or no. Parameters are the values which are passed to procedures, yes or no. इनके आंसर वीडियो देखने के बाद नीचे कमेंट्स में लिखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। Scope of sub procedures. Sub procedure जो हम लिखते हैं, सब प्रोसीजर मतलब जो एक छोटा ब्लॉक ऑफ कोड हम लिखते हैं, उसका स्कोप क्या है। स्कोप मतलब उसको एक्सेस करने की रेंज क्या है, कौन-कौन उसको एक्सेस कर सकता है, कौन-कौन उसको एक्सेस नहीं कर सकता, यानी कि उसकी एक्सेसिबिलिटी क्या है, उस कोड की एक्सेसिबिलिटी क्या है, कौन उसको एक्सेस कर सकता है, कौन उसको एक्सेस नहीं कर सकता। Normally events procedures always start with private keyword. Normally जो हम इवेंट प्रोसीजर लिखते हैं, यानी कि वो प्रोसीजर जो किसी इवेंट के अकर होने पे एग्जीक्यूट होते हैं, उनको प्राइवेट कीवर्ड के साथ लिखा जाता है। Private means that the procedure is not accessible in other module. जैसे हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में देखते हैं कि एक पार्क है, अगर वो प्राइवेट है, अगर कोई पार्क प्राइवेट है तो वो कुछ खास लोगों की एक्सेसिबल के लिए होगा, लेकिन अगर कोई पब्लिक पार्क है तो वो आम लोगों के लिए, हर किसी के लिए होगा। यही सूरत हाल कोडिंग में भी है कि जिस कोड के साथ पब्लिक लिखा है वो हर जगह उसको एक्सेस किया जा सकता है।
और जिसके साथ प्राइवेट लिखा है वो कोड जो है ख़ास एरिया, पर्टिकुलर एरिया ही उसको एक्सेस कर सकता है। On the other hand, a procedure with public scope can be called from anywhere in the project. और जिसके साथ पब्लिक लिखा है वो शहज़ादा बंदा है, उसको कोई भी कॉल कर सकता है। When creating procedure, public is the default and public word is not required. तो जैसे हम कोई प्रोसीजर लिखते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट, बाय डिफ़ॉल्ट का मतलब है कि अगर हम कुछ नहीं लिखेंगे तो वो ऑटोमेटिकली पब्लिक उसको कंसिडर किया जाएगा। और जो पब्लिक होगा उसके साथ पब्लिक लिखना लाजमी नहीं है, वो ऑटोमेटिक देख लेगा कि इसके साथ कुछ नहीं लिखा तो ये पब्लिक है, यानी कि इसका कोई मालिक नहीं है तो फिर अल्लाह ही हाफिज़ है, ये पब्लिक है, ये हर किसी के लिए है, कोई भी आए जाए। एग्जाम्पल देख लेते हैं एक। Write a program that a sub program to display a line. The program call it before and after displaying a message hello world. यानी कि वो कह रहा है कि एक ऐसा प्रोग्राम लिखें जिसके अंदर हेलो वर्ल्ड कॉल करने से पहले एक सब प्रोसीजर को कॉल किया जाएगा और हेलो वर्ल्ड लिखने के बाद एक सब प्रोसीजर को कॉल किया जाएगा। ये वैसे ही है जैसे हम पहले डिज़ाइन करते थे, एक नया प्रोजेक्ट स्टार्ट किया और उसके ऊपर एक बटन लगा दिया और इस बटन के क्लिक इवेंट के ऊपर हम ये कोडिंग करेंगे। सब माई प्रोसीजर प्रिंट और एंड सब, इसको हम बाद में देखते हैं ये क्या चीज़ है, लेकिन ये जो लाइन लगी हुई है इसके नीचे नीचे हम अपनी पुरानी कोडिंग की तरफ आ जाएंगे। प्राइवेट सब कमांड क्लिक, यानी कि क्लिक इवेंट के ऊपर ये कोड एग्जीक्यूट होगा, ये सारी लाइनें, और यहाँ तक एग्जीक्यूट होगा एंड सब तक। अब इसके अंदर क्या गेम चल रही है, सबसे पहले एक वर्ड है कॉल का, ये एक रिजर्व्ड कीवर्ड है, यानी कि इसको हम अपने पास से नहीं लिख सकते। इस लफ्ज़ को लिखने का एक ख़ास मकसद है जिसको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में समझ दिया जाएगा कि इसको कॉल करने के बाद क्या मतलब है। जैसे ही C A double L call लिखा जाएगा तो आगे किसी प्रोसीजर का नाम लिखा जाएगा, यानी कि एक ब्लॉक ऑफ कोड का नाम लिखा जाएगा। कॉल का मतलब है कि ये बुला रहा है या कॉल कर रहा है किसको, जिसको जिसका नाम माई सब है। माई सब किधर है? माई सब ये है, ये ये माई सब है। ये इसको इधर से बैठ के इसको इधर कॉल कर रहा है। वो क्या कह रहा है कि तुम अपना काम सर अंजाम दो, कि जो भी तुम्हारे ज़िम्मे काम है वो काम करो। तो उसके ज़िम्मे क्या काम है? उसके ज़िम्मे एक ही लाइन है जब प्रिंट वाली, उसके ज़िम्मे ये काम है कि जब भी उसको कॉल किया जाएगा तो उसका काम है कि प्रिंट कर देगा क्या, ये बराबर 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 वाली लाइन। जैसे ही ये काम मुकम्मल होगा, एंड सब होगा, तो ये कंट्रोल प्रोग्रामिंग का उठ के वापस इधर आ जाएगा।
ये लाइन मुकम्मल हो गई, फिर उसके बाद ये लाइन एग्जीक्यूट होगी। तो इसमें क्या है, इसमें भी प्रिंट है जिसके अंदर लिखा हुआ है हेलो वर्ल्ड। तो नीचे अगर हम आउटपुट में अगर देखें तो सबसे पहले ये प्रिंट हुआ, फिर उसके बाद हेलो वर्ल्ड वाला प्रिंट हुआ, और उसके बाद फिर क्या किया, फिर C A double L call का मतलब है कि कॉल किया जा रहा है किसको, किसी सब प्रोसीजर को। तो उसका नाम क्या है, माई सब। दोबारा इधर आएगा माई सब में और इसको कहेगा कि अपना काम सर अंजाम दो जो भी तुम्हारे ज़िम्मे है। तो उसके ज़िम्मे क्या है, सिर्फ एक ही लाइन लिखी गई है कि आपने प्रिंट करना है ये वाला काम, तो वो ये वाला प्रिंट कर देगा इधर, और साथ ही उसका एंड सब होगा, तो इसका मतलब है प्रोसीजर एंड हो गया। तो दोबारा कंट्रोल इधर आएगा, तो इधर आने के बाद ये लाइन एग्जीक्यूट हो गई, तो फिर ये एंड सब जो कि मेन कंट्रोल का एंड, यानी कि प्रोग्रामिंग को बता रहा है कि अब प्रोग्राम एंड हो गया। Run the project and click the button, the result will appear as follow. जैसे ही हम बटन को क्लिक करेंगे तो ये रिजल्ट आएगा। चूँकि ये छोटा सा प्रोग्राम था तो इसलिए हमें इसको सब प्रोसीजर में लिखते हुए कुछ ज़्यादा फ़र्क महसूस नहीं हो रहा। लेकिन ये काम अगर फ़र्ज़ करें किसी कंपनी का या किसी भी इंस्टीट्यूट का हमने कोई वेलकम मैसेज शो करवाना हो कि यानी कि कोई भी प्रोग्राम को रन करे तो उसके सामने पूरा एक लोगो आ जाए, कंपनी का नाम, एड्रेस, फ़लाँ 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 चीज़ें उसके सामने प्रिंट कर दी जाए कि आप वेलकम करते हैं, आपका नाम ये है, हमारी कंपनी का नाम ये है, हम ये ये चीज़ें प्रोवाइड करते हैं, तो फिर वो एक अच्छा खासा कोड बन जाता है। तो उस चीज़ को अगर हमने हर दफ़ा यानी कि एक शॉप के ऊपर या एक सुपर स्टोर के ऊपर या एक बड़ी मार्केट के अंदर हज़ारों लाखों कस्टमर आते हैं, तो अब क्या उनके लिए अलग अलग कोड लिखना पड़ेगा? नहीं। तो उसका तरीकाकार यही होता है कि एक जगह कंपनी का सब कुछ लिख के रख दिया जाएगा और जिस ब्लॉक के अंदर वो कोड लिखा जाएगा उस कोड को बार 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 कॉल किया जाएगा, ना कि बार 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 राइट किया जाए कोड को। तो तब उनका बहुत बेनिफिट होता है। यहाँ तो सिर्फ जस्ट वन लाइन थी इसलिए हमें इतना ज़्यादा फ़र्क नज़र नहीं आ रहा, लेकिन जहाँ सौ हज़ारों लाइन ऑफ कोड होती हैं वहाँ हम इस चीज़ को बहुत ईजीली फ़ायदा उठा सकते हैं। हाउ इट वर्क, ये मैंने बता दिया कि ये कैसे काम करता है कि उसने कहा कि माई साहब एक उन्होंने प्रोसीजर बनाया था, the code written procedure in line, first line पहले पहले लाइन चली, वो उसने क्या किया कि वो उसने डिस्प्ले कर दिया वो लाइन जो बराबर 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 वाली थी। उसके बाद वो कंप्लीट करने के बाद अपने कंट्रोल ऑटोमेटिकली बैक आया, उसने फिर सेकंड लाइन प्रिंट की जिसके अंदर लिखा हुआ था hello world. Hello world print करने के बाद वो थर्ड लाइन पे आया, थर्ड लाइन पे बाद उस पर फिर एक प्रोसीजर को कॉल किया और जिसके अंदर वो दूसरी बराबर बराबर वाली लाइन कॉल हुई हुई थी। अब कोई प्रोसीजर है उसको हम ब्रैकेट के थ्रू लिखते हैं, यानी कि किसी भी प्रोसीजर का नाम लिखना हो तो उसके आगे हम दो ब्रैकेट भी डालते हैं। कई प्रोसीजर ऐसे हैं जो ब्रैकेट के बगैर काम करते हैं और कई प्रोसीजर ऐसे हैं जो कि ब्रैकेट के अंदर कुछ वैल्यू नेसेसरी लेते हैं। कई ऐसे हैं कई नहीं भी लेते, इसको हम आगे देखेंगे।
तो इस जो भी ब्रैकेट्स के अंदर वैल्यू होती है हम उसको पैरामीटर कहते हैं। इस तरह प्रोसीजर का नाम, उसके आगे आगे जो ब्रैकेट होगी, ब्रैकेट के अंदर एक कोमा दो कोमा तीन जितनी भी उसके अंदर वैल्यू होंगी वो उसके पैरामीटर कहलाएंगे। Parameters are the value that are passed to a sub procedure it is called, यानी कि वो वैल्यू हैं जो इसको दी जाती हैं जब इसको कॉल किया जाता है। Parameters are normally given in parenthesis, parameter को नॉर्मली पैरेंथेसिस के अंदर लिखा रहता है। The number of the parameters and their type is decided during the procedure coding. तो जब हम प्रोसीजर की कोडिंग लिखते हैं तब हम डिसाइड कर लेते हैं कि इस प्रोसीजर को कितने पैरामीटर चाहिए, एक चाहिए, दो चाहिए, तीन चाहिए या नहीं चाहिए। जो हमने पिछले एग्जांपल देखी थी उसके अंदर कोई पैरामीटर नहीं थी चाहिए, क्योंकि सिर्फ हमने जस्ट प्रिंट करवाना था, प्रिंट करवाने के बाद वो काम ख़त्म। एक और एग्जांपल देखते हैं जिसके अंदर हमें पैरामीटर चाहिए होते हैं। Write a program that input two numbers in a text boxes and passes the number to a sub procedure. और फिर यही जो हमने इनपुट बॉक्स में दो नंबर लेने हैं वो सब प्रोसीजर को पास कर दे रहे हैं। The procedure adds the number and display the result in a message box. तो फिर क्या प्रोसीजर क्या करेगा कि इन दो नंबर को लेगा, उनको ऐड करेगा और जो रिजल्ट आएगा उसको शो करवा देगा। ये काम वैसे ही है जो हमने पहले भी किया था कि दो नंबर लेके उनको ऐड करा के उसका आउटपुट सम करवा देना है और फिर सम को शो करवा देना है। लेकिन वो क्या था, एक लाइन बाय लाइन कोड था सारा कि पहले एक नंबर लिया, फिर दूसरा नंबर लिया, फिर उन दोनों को जमा किया, फिर तीसरे नंबर में स्टोर किया और नीचे प्रिंट करवा दिया। आउटपुट उसका और आउटपुट इसका दोनों का सेम आएगा। फ़र्क क्या है? फ़र्क ये है कि लिखने का, कोड लिखने का अंदाज़ मुख्तलिफ है दोनों में। उसमें लाइन बाय लाइन था और इसमें एक स्ट्रक्चर प्रोग्रामिंग तकनीक के ज़रिए जो हम प्रोग्राम लिखेंगे ये उसको फॉलो करेगा। ये डिज़ाइन तो वैसी ही चीज़ है जो हमने पहले करते रहे हैं। दो टेक्स्ट बॉक्स लगाए, दो लेबल लगा दिए जिसके ऊपर कुछ मैसेज शो करवा दिया और एक बटन लगा दिया, और इस बटन के क्लिक इवेंट के ऊपर ये कोडिंग चलेगी नीचे वाली, ये सारी कोडिंग। अब इसके अंदर दो पार्ट हैं, एक ये लाइन आप देख रहे हैं, ये लाइन से पहले वाला हिस्सा और एक ये लाइन के बाद वाला हिस्सा। लाइन से बाद वाला जो हिस्सा है ये वही पुराना वाला है जो हम पहले करते रहे हैं। ये लाइन से पहले वाला जो हिस्सा है ये नई चीज़ है जिसको हम सब प्रोसीजर कहते हैं। तो इसके अंदर जो भी लिखा हुआ है इसको हम बाद में देखते हैं, पहले हम अपनी मेन विंडो पे आते हैं। मेन विंडो वही है, private sub command click event, यानी कि क्लिक पे जो ये कोडिंग होगी स्टार्ट वो है। चूँकि हमने दो नंबर लेने हैं तो इसलिए दो वेरिएबल डिक्लेयर कर दिए, ए और बी। इंटीजर टाइप के टेक्स्ट वन से जो टेक्स्ट आएगा वो हमने ए में रख दिया और टेक्स्ट बॉक्स टू से जो टेक्स्ट आएगा वो हमने बी में रख दिया। बजाय कि हम अब यहाँ ये लिखें कि ए प्लस बी बराबर कर दो सी के, तो हमने क्या किया, एक कॉल की, हमने किसी को कॉल किया, उसका नाम क्या है, जिस बंदे को हमने कॉल किया उसका नाम है सम।
हमने सम को कॉल किया और साथ हमने दो चीज़ें उसको तोहफ़तन भेज दी कि आप अपने साथ ए भी ले जाओ और अपने साथ बी भी ले जाओ और हमें कुछ रिजल्ट प्रोवाइड करो। अब ए में क्या है, पहला नंबर है, बी में क्या है, दूसरा नंबर है। वो दोनों ये वैल्यू लेगा और जाके सम को दे देगा। इधर सम को दो वैल्यू मिली, पहली वैल्यू पहले पैरामीटर को मिल जाएंगी, दूसरी वैल्यू दूसरे पैरामीटर को मिल जाएंगी। यानी कि यहाँ अब ए आ जाएगा और यहाँ अब बी आ जाएगा। तो अब इन दोनों को जमा करके तीसरे नंबर में स्टोर भी करना है, तो वो हम यहाँ एक नया वेरिएबल डिक्लेयर कर लेते हैं जेड का, और वो भी इंटीजर टाइप का। तो एक्स जमा वाई जमा करके हमने रख दिया जेड को और नीचे मैसेज बॉक्स शो करवा दिया द सम इज़, ये एज इट आ जाएगा और कंकैटिनेट का निशान और जेड की वैल्यू इधर आ जाएगी। सेम इस तरह द सम इज़ ये इसकी वैल्यू। असल में हुआ क्या है कि मेन प्रोग्राम जब चला है उसने तो अपना काम कर दिया कि दो वैल्यू ले ली, और साथ जब उसने देखा कि अब कॉल का कीवर्ड आया, कॉल का मतलब है कि अब ये जो प्रोग्राम का हिस्सा है या कोड है ये अब यहाँ नहीं पड़ा, ये अब किसी और जगह पर है, हमने सिर्फ उसको कॉल करना है और साथ ये चीज़ें उसको लवाजमात भेज देने हैं कि हमारे पास ये ये चीज़ें हैं, इसके ऊपर प्रोसेसिंग करके हमें आउटपुट दो। सीधी सी बात है, अगर इसके पास ए और बी की वैल्यू होंगी तो वो उनको प्लस करके हमें जेड की वैल्यू शो करवाएगा। उम्मीद है आपको ये समझ आ चुकी होगी। जब हम प्रोग्राम को रन करेंगे तो एक पंद्रह वैल्यू दी, एक बीस वैल्यू दी और उसका आउटपुट पैंतीस आ गया। इसकी वर्किंग कैसे होती है, इसकी वर्किंग कैसे होती है वो भी आप देख लें कि ये वही मेन विंडो है जिसके अंदर हम पहले प्रोग्राम लिखते थे। एक वेरिएबल डिक्लेयर किया ए का और एक बी का, और टेक्स्ट बॉक्स वन से और टेक्स्ट बॉक्स टू से इन दोनों के लिए वैल्यू ले ली। अब हमने सम साहब को कॉल किया और सम साहब को हमने दो चीज़ें तोहफ़तन भेज दी, एक ए और बी, क्योंकि उसने ए और बी को कबूल करने के बाद ही अपना मूड चेंज करना है और काम करके देना है। जब ए की वैल्यू एक्स को जाएगी, बी की वैल्यू वाई को जाएगी, तो वो क्या करेगा, इन दोनों को लेके एक तीसरे वेरिएबल जेड के पास रख देगा। जेड हमने इस जहाँ आकर डिक्लेयर किया है कि क्योंकि हमें एक नया वेरिएबल की ज़रूरत पड़नी थी ताकि हम इन दोनों को जमा करके आर्जी तौर पर कोई वैल्यू सेव करवा सकें। तो फिर नीचे हमने मैसेज बॉक्स के ज़रिए जेड की वैल्यू शो करवा दी। तो ये इसकी छोटी सी गेम है और इसको समझने की कोशिश कीजिएगा। अगर ना समझ आए तो नीचे कमेंट्स में बताइएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।
अगर कोई क्वेश्चन है कंप्यूटर साइंस के मुतल्लिक वो पूछे। दिए गए क्विज़ के आंसर कमेंट्स करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपनी क्लास वालों के साथ शेयर करें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सज्जाद अहमद की तरफ से सबको सलाम पहुँचे। Visual Basic जो कि IT Series वालों की बुक है, ये उसका चैप्टर नंबर 10 है और लेक्चर नंबर 48 है। चलें स्टार्ट करते हैं। After watching this video you will be able to answer these questions. Scope means calling accessibility, yes or no. Global variables is declared as general section, yes or no. Forms level variable is declared anywhere in the project, yes or no. Scope of variables. The area from where a variable can be accessed is called its scope. यानी कि वो एरिया जहां एक वेरिएबल को कॉल किया जा सके वो उसका स्कोप कहलाता है। Different types of variables with respect to their scope are as follow. मुख्तलिफ टाइप के वेरिएबल मुख्तलिफ तरह के स्कोप के लिहाज से दर्ज ज़ैल हैं। एक procedure level variables, form level variables, global level variables. इन तीनों को डिफ़ाइन करने से पहले मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल देता हूँ जो हमारे मुल्क का पॉलिटिकल सिस्टम है, जिसके अंदर फ़र्ज़ करें अगर किसी सिटी का फ़र्ज़ करें अगर किसी सिटी का एक नाज़म है तो उसकी एक्सेसिबिलिटी उस सिटी के ऊपर ऊपर तक है, यानी कि जहाँ तक उस सिटी की हदूद है वहाँ तक उसका आर्डर चलेगा। लेकिन अगर हम जाके कह दें कि हमें सूबा पंजाब के लेवल तक का एक नाज़म चाहिए तो ये ऐसा मुमकिन नहीं है, क्योंकि सूबाई लेवल पर जाके नाज़म नहीं होते, वहाँ फिर वज़ीर होते हैं। तो हम इस तरह कह सकते हैं कि एक अगर सिटी लेवल का नाज़म है तो उसकी एक्सेसिबिलिटी सिर्फ एक सिटी लेवल तक है, लेकिन अगर हम थोड़ा ऊपर जाएंगे सूबाई लेवल तक तो वहाँ वज़ीर आ जाते हैं या वज़ीर आला आ जाता है। तो अगर हम सूबे के लेवल तक वज़ीर आला की बात करें या वज़ीर की बात करें तो ठीक है, लेकिन हम अगर इस्लामाबाद जाके ये कह दें या सूबाई लेवल से हट के या फेडरल लेवल पर जाके ये कह दें कि हमें वज़ीर आला चाहिए, तो फेडरल लेवल पर तो वज़ीर आला होता ही नहीं, वहाँ तो वज़ीर आज़म होता है। यानी कि इस तरह वज़ीर आला की एक्सेसिबिलिटी सिर्फ सूबे के ऊपर है, पूरे मुल्क के ऊपर नहीं है। लेकिन वज़ीर आज़म की एक्सेसिबिलिटी पूरे मुल्क के ऊपर है, वो पूरे मुल्क के ऊपर, पूरे सूबे के ऊपर, पूरे शहरों के ऊपर उसकी एक्सेसिबिलिटी है, वो वो किसी भी जगह कोई भी आर्डर दे सकता है। लेकिन जो सिटी का मेयर है या नाज़म है वो सिर्फ एक सिटी के अंदर आर्डर दे सकता है। जो एक सूबे का वज़ीर आला है वो एक पर्टिकुलर सूबे के अंदर आर्डर दे सकता है, लेकिन जो एक वज़ीर आज़म है वो पूरे कंट्री के अंदर किसी भी जगह किसी को भी आर्डर दे सकता है। तो इस तरह के ये यानी कि किसी की कितनी एक्सेसिबिलिटी है, किसका कितना रोल है या किसकी कितनी पावर है, तो हम इसको इस चीज़ से रिलेट करेंगे अपनी प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम को कि जिस जिसको जिस जिस चीज़ के लिए डिफ़ाइन कर दिया गया है उसकी एक्सेसिबिलिटी उतनी उतनी ही होगी। इसके लिए मैं एक और एग्जांपल देता हूँ।
फ़र्ज़ करें ये एक ग्लोबल वेरिएबल है। ग्लोबल मतलब प्रोजेक्ट लेवल का वेरिएबल है, ऐसा वेरिएबल जो पूरे प्रोजेक्ट के अंदर किसी भी जगह एक्सेस किया जा सकता है, ये वो वेरिएबल है। तो ये एक पूरा ग्रीन जो है ये एक हमारा एक प्रोजेक्ट है। इसके अंदर एक प्रोजेक्ट के अंदर बहुत ज़्यादा फॉर्म्स होते हैं, बहुत ज़्यादा पेजेस होते हैं, पेज मतलब फॉर्म होते हैं। तो जितने भी इस ग्लोबल वेरिएबल या इस प्रोजेक्ट के अंदर फॉर्म आएंगे उनके अंदर अंदर इस ग्लोबल वेरिएबल की एक्सेसिबिलिटी होगी। वो अपना आर्डर अपनी जगह पे भी चला सकता है और अपना आर्डर फॉर्म लेवल के अंदर जाके भी चला सकता है। यानी कि इसकी पावर फॉर्म के अंदर भी है, वो ग्लोबली यानी कि प्रोजेक्ट के अंदर हर जगह है। एक प्रोजेक्ट के अंदर एक से ज़्यादा फॉर्म हो सकते हैं। फ़र्ज़ करें यहाँ पाँच, दस, पचास फॉर्म लगे हुए हैं, तो इस जो वेरिएबल है ग्लोबल वेरिएबल, तो इसकी एक्सेसिबिलिटी हर फॉर्म के अंदर होगी। इसके बाद जितने भी फॉर्म हैं उन फॉर्म के अंदर मुख्तलिफ़ तरह के कोड ऑफ ब्लॉक होते हैं जिसको हम प्रोसीजर कहते हैं। एक फॉर्म के अंदर हज़ारों प्रोसीजर हो सकते हैं, सौ प्रोसीजर हो सकते हैं, दस प्रोसीजर हो सकते हैं, और जो वेरिएबल फॉर्म लेवल का डिक्लेयर होगा वो किसी भी प्रोसीजर को एक्सेस कर सकेगा, किसी भी प्रोसीजर को। यानी कि अगर जहाँ पांच प्रोसीजर हैं तो जो वेरिएबल फॉर्म लेवल का है वो पांच के पांच प्रोसीजर के अंदर एक्सेसिबल होगा। उसके बाद हम बात कर लेते हैं प्रोसीजर की। अब जो वेरिएबल प्रोसीजर के अंदर डिक्लेयर है किसी एक प्रोसीजर के अंदर, तो उसकी रेंज क्या है, वो ख़ास पर्टिकुलर प्रोसीजर के अंदर ही उसकी रेंज है। वो हत्ता कि अपने दूसरे प्रोसीजर के साथ भी कम्युनिकेट नहीं कर सकता। यानी कि जो वेरिएबल एक प्रोसीजर के अंदर है उसकी रेंज इस प्रोसीजर के अंदर ही रहेगी। इवन कि यहाँ एक और प्रोसीजर भी आ जाएगा तो वो उसके अंदर भी एक्सेसिबल नहीं होगा। तो फिर फॉर्म लेवल पे तो वो नहीं एक्सेसिबल होगा और ग्लोबल लेवल पे तो वो होगा ही नहीं ना। तो यानी कि इस तरह हर किसी की अपनी अपनी रेंज है। जो ग्लोबल होगा उसकी एक्सेसिबिलिटी हर जगह है, जो फॉर्म होगा उसकी एक्सेसिबिलिटी सिर्फ अपने फॉर्म के ऊपर और इसके अंदर जितने भी प्रोसीजर्स होंगे, दस प्रोसीजर हो सकते हैं, बीस हो सकते हैं, सौ हो सकते हैं, उनके अंदर, और जो प्रोसीजर के अंदर वेरिएबल डिक्लेयर होगा उसकी एक्सेसिबिलिटी उस सिर्फ पर्टिकुलर प्रोसीजर के अंदर ही उसकी होगी। उम्मीद है आपको ये छोटा सा कंसेप्ट समझ आ चुका होगा कि कैसे एक किसी भी चीज़ की एक्सेसिबिलिटी प्रोग्रामिंग के अंदर हमारी रियल लाइफ के अंदर काबिल अमल है। चलिए इनको वन बाय वन देखते हैं। प्रोसीजर लेवल वेरिएबल, यानी कि यहाँ फ़र्ज़ करें दस, बारह, चौदह प्रोसीजर लिखे हुए हैं, ये बहुत ज़्यादा प्रोसीजर लिखे हुए हैं। प्रोसीजर मतलब अलग अलग पीस ऑफ कोड और हर प्रोसीजर का नाम यूनिक होगा। A variable that is declared inside a procedure can be used only in the particular procedure.
जो भी वेरिएबल जिस पर्टिकुलर प्रोसीजर के अंदर डिक्लेयर किया है वो सिर्फ उधर ही कॉल होगा। It can not be accessed to या used from any other part of the application. तो पूरी एप्लीकेशन के किसी भी दूसरे पार्ट के अंदर ये एक्सेसिबल नहीं है। This type of variable is known as local variable. इस तरह के वेरिएबल को हम लोकल वेरिएबल कहते हैं, जिस तरह हमारे यहाँ लोकल बॉडी इलेक्शन होते हैं। फॉर्म लेवल वेरिएबल, अब हम फॉर्म लेवल वेरिएबल की बात कर लेते हैं। A variable that is declared in general declaration section of the form with dim statement, dim यानी कि एक रिजर्व्ड कीवर्ड है, is called form level variable, जो हम पहले ये करते रहे हैं। All procedure in the particular form can be accessed this type of variables, but this variable cannot be used outside from the form. तो कह रहा है कि इस तरह के जितने भी वेरिएबल हैं वो हम फॉर्म के अंदर डिक्लेयर करके एक्सेस कर सकते हैं, लेकिन इसके बाहर नो, इसके बाहर इसका कोई कंसेप्ट नहीं है, कोई तसव्वुर नहीं है, आप कोई इसको एक्सेसिबल नहीं है। हम अब एग्जांपल देख लेते हैं कि वो कह रहा है कोई भी एग्जांपल है, इस तरह एक फॉर्म बनाया, बटन लगा दिया, ये एक प्रोसीजर लिखा हुआ है, प्राइवेट है, और ये हमारा मेन कोडिंग की जो विंडो है वो है। Private sub command click event के ऊपर क्या करना है, डिम एन एज इंटीजर, एक वेरिएबल डिक्लेयर किया एन वाला, एन को दे दिया दस, और साथ ही उसने क्या कर दिया, कॉल कर दिया किसको, एक प्रोसीजर को जिसका नाम है पी आर ओ प्रो। वो ढूंढेगा कि क्या हमारे पास कोई प्रोसीजर है, तो इधर आके देखना शुरू करेगा कि हाँ हमारे पास एक प्रोसीजर है जिसका नाम प्रो है। वो प्रो के अंदर जाएगा तो क्या देखेगा कि उधर एक स्टेटमेंट है जिसका मतलब है प्रिंट कर दो एन को। अब वो उधर जाके परेशान हो जाएगा कि मैंने एन को प्रिंट कहाँ से करना है, क्योंकि मुझे तो बताया नहीं गया कि एन क्या है। एन बेशक इधर बताया गया लेकिन ये एक अलग प्रोसीजर है और ये एक अलग प्रोसीजर है, ये प्राइवेट भी है। प्राइवेट का मतलब हमने पढ़ा था कि उसकी एक्सेसिबिलिटी सिर्फ पर्टिकुलर एरिया, इस प्राइवेट का मतलब है कि इसकी एक्सेसिबिलिटी सिर्फ इसके अंदर अंदर है। जितने भी यहाँ वेरिएबल डिक्लेयर होंगे उनकी एक्सेसिबिलिटी सिर्फ इसके अंदर अंदर ही होगी, वो बाहर एक्सेस नहीं हो सकेंगे। तो इसका भी मतलब है कि इसके अंदर जितने भी वेरिएबल हैं उसकी एक्सेसिबिलिटी सिर्फ यहाँ होगी, इसके बाहर नहीं होगी, क्योंकि ये प्राइवेट लिखा हुआ है। अब वहाँ कंट्रोल यहाँ आके परेशान हो जाएगा कि मैं एन कहाँ से लेके आऊँ, क्योंकि मेरे पास तो एन है ही नहीं, और बाहर तो हर जगह प्राइवेट चीज़ें हैं, यानी कि एक्सेसिबल है ही नहीं। तो जैसे ही हम बटन को क्लिक करेंगे, run the project and click the button and error will be occur, तो ये एरर आएगा, compile error, variable not define. आपको कह दिया जाएगा कि वेरिएबल तो आपने डिफाइन किया ही नहीं, और साथ आपको ये एक रंगीन करके शो कर देगा कि ये वेरिएबल जो आपको शो हो रहा है ये आपने डिफाइन नहीं किया। Declare the variable in general section, declare section instead of the event procedure as follow. तो इसको हम कैसे हैंडल करेंगे, कि ये जो जनरल सेक्शन है ऊपर, इसको हम पहले सेलेक्ट करेंगे कि जनरल सेक्शन है, और यहाँ डिम के साथ एक वेरिएबल जिसका नाम एन है डिक्लेयर किया, वो इंटीजर टाइप का है। तो अब इसको हम रन करेंगे तो वो no error will be occur and thus will be display on the form. तो अब कोई एरर नहीं आएगा, क्योंकि अब जो वेरिएबल एन है अब हम उनसे उसको एक फॉर्म लेवल का डिक्लेयर कर दिया है जनरल सेक्शन के अंदर डिम का कीवर्ड लगा के। तो अब ये क्या मतलब होगा कि जिस इस फॉर्म के ऊपर जितने भी हमने प्रोसीजर लिखेंगे उन सब के अंदर ये एन एक्सेसिबल होगा। तो अब हमने जो एन डिक्लेयर किया है, ये वाला एन जो डिक्लेयर किया है, इसका मतलब है ये एन यहाँ भी एक्सेसिबल है, इसका मतलब है ये एन यहाँ भी एक्सेसिबल है। इधर भी जो मर्ज़ी एन के साथ करें वो ये वाला ही एन है, इधर भी जो मर्ज़ी एन के साथ करें वो ये वाला एन ही है। यानी कि अब वो ये नहीं कहेगा कि मुझे एन का नहीं पता, बल्कि वो ऊपर देखेगा कि इधर कोई एन मौजूद है, अगर मौजूद है तो वो उसकी वैल्यू इधर से पिक होगी तो उधर जाकर प्रिंट हो जाएगा। Run the project and click the button, no error will be occur, thus will be display on the form. Global variable जो हमने अभी देखा था वो था फॉर्म लेवल वेरिएबल। अब ग्लोबल वेरिएबल क्या है? A variable declare in general declaration section of the form या in module with public statement. अब उस पहले हमने जो डिक्लेयर किया जनरल सेक्शन के अंदर वो डिम के साथ किया था। डिम का मतलब है कि वो एक पर्टिकुलर फॉर्म के अंदर उसकी एक्सेसिबिलिटी है। पर्टिकुलर फॉर्म के अंदर बेशक एक दो तीन चार जितने मर्जी प्रोसीजर हैं वो हर जगह वो एक्सेसिबल है। लेकिन फिर जनरल सेक्शन के अंदर अगर हम पब्लिक का कीवर्ड लगा के कोई वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे तो उस वेरिएबल का मतलब होगा कि वे पूरी एप्लीकेशन के अंदर जितने मर्जी फॉर्म हैं, अब उन फॉर्म्स के अंदर जितने मर्जी प्रोसीजर हैं तो उन हर जगह वो वेरिएबल डिक्लेयर जो किया हमने जनरल सेक्शन में पब्लिक कीवर्ड के साथ एक्सेसिबल है। इसकी एग्जांपल देख लेते हैं। Write a program that store a value in global variable form. तो the form contains a button and display second form when it's click. The second form also contain a button. The value global variable show when the user click on the button. यानी कि ऐसा प्रोग्राम डिज़ाइन करना है जिसके ऊपर दो फॉर्म लगे हैं और दोनों फॉर्म के ऊपर एक एक बटन लगा हुआ है। तो पहले फॉर्म के ऊपर जो बटन लगा है उसको क्लिक करेंगे तो दूसरा फॉर्म शो होगा। फिर दूसरे फॉर्म को शो करवाने के बाद उसके ऊपर एक फिर बटन लगा है जिसको क्लिक करेंगे तो वो एक ग्लोबल वेरिएबल को एक्सेस करेगा। यानी कि शो वो ये करवाना चाहता है कि हमने अगर एक फॉर्म से कोई वैल्यू ली है तो वो पहले जाएगा दूसरे फॉर्म के ऊपर, फिर दूसरे फॉर्म के ऊपर हम बटन क्लिक करेंगे जनरल डिक्लेरेशन के अंदर और उस वैल्यू को एक्सेस करेगा। जिसका मतलब ये होगा कि वो जो वैल्यू वो जो वेरिएबल हमने डिक्लेयर किया है पब्लिक के साथ वो एक्सेसिबल है हर फॉर्म के अंदर। जब हर फॉर्म के अंदर एक्सेसिबल है तो उसका मतलब होगा कि हर फॉर्म के अंदर जितने भी प्रोसीजर है उन सब के अंदर भी वो एक्सेसिबल होगा, जैसे कि पहले मैंने एग्जांपल बताई थी। ये फॉर्म वन है, उसके ऊपर एक बटन लगा दिया ग्लोबल के नाम का। फिर एक फॉर्म टू है जिसके ऊपर एक प्रिंट के नाम का बटन लगा दिया। अब जो कोडिंग की है वो आप ये पहले ये देखें, ये कमांड वन मतलब ये बटन जो है इसको क्लिक होने पे ये क्लिक इवेंट है, इसके क्लिक होने पे ये कोडिंग चलेगी। अब ये कोडिंग क्या है, इसके अंदर सबसे पहले ये देखें उस उन्होंने क्या किया है कि एक पब्लिक के कीवर्ड के साथ एक वेरिएबल डिक्लेयर किया है जिसकी वैल्यू है दस, उसका नाम है एन। यहाँ उन्होंने सिर्फ डिक्लेयर कर दिया और इसकी वैल्यू नीचे आके प्राइवेट के अंदर, हालांकि प्राइवेट के अंदर है लेकिन चूँकि पब्लिक के कीवर्ड के साथ उसने डिक्लेयर किया है, पब्लिक के कीवर्ड का मतलब है कि हर जगह एक्सेसिबल है हर किसी के लिए। इसको दस वैल्यू दे दी और साथ ही हमने कमांड लगा दी फॉर्म टू डॉट शो, यानी कि जैसे ही क्लिक हो इसके ऊपर ग्लोबल के ऊपर जैसे क्लिक हो एन को वैल्यू मिलेगी दस और साथ ही फॉर्म टू ये जो फॉर्म है ये शो हो जाएगा। तो इतना ही प्रोग्राम है। तो ये पूरा प्रोग्राम चल गया और ये फॉर्म शो हो गया, यानी कि इस प्रोग्राम का काम ख़त्म हो गया क्योंकि इसने काम जो करना था वो कर दिया, दूसरा फॉर्म शो करवाना था करवा दिया। जब ये फॉर्म शो हो गया तो इसके ऊपर जो क्लिक इवेंट के ऊपर है क्या कर रहा है, print form one dot N. Form one यानी कि फॉर्म वन जो है इसके ऊपर आने के बाद इसका बटन क्लिक करेंगे तो ये दोबारा फॉर्म वन पे जाएगा और इसके ऊपर क्या शो करवा देगा, डॉट एन, यानी कि फॉर्म वन के अंदर जो वैल्यू पड़ी है एन की, चूँकि एन जो है वो ग्लोबल है, वो form one, form two, form three जहाँ मर्जी फॉर्म हो, जितने मर्जी फॉर्म हो, सब के लिए वो एक्सेसिबल है। तो उसने इसलिए कह दिया कि form one dot N, form one के अंदर जो एन की वैल्यू है वो प्रिंट कर दो। तो ये क्या प्रिंट कर देगा, दस। इस तरह ये वैल्यू प्रिंट कर देगा दस। Thank you for watching, अल्लाह हाफिज़।
अगर कोई क्वेश्चन है कंप्यूटर साइंस के मुतल्लिक वो पूछे। दिए गए क्विज़ के आंसर कमेंट्स करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपनी क्लास वालों के साथ शेयर करें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सज्जाद अहमद की तरफ से सबको सलाम पहुँचे। Visual Basic का चैप्टर नंबर टेन और लेक्चर नंबर ये फोर्टी नाइन है। After watching this video you will be able to answer this question. ये वीडियो देखने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि इन क्वेश्चन के आंसर कर सकें। Life time is related to constant not a variable, yes और no. Global variable remains in until application is running, yes or no. Static variable is a static type variable, yes or no. चलें स्टार्ट करते हैं।
Life time of variables, variable की कितनी ज़िंदगी होती है? The time period for which a variable remains its value in the memory is known as its life time. यानी कि मेमोरी में मौजूद वेरिएबल जब तक वो वैल्यू रखते हुए मेमोरी के अंदर मौजूद है वो ही उसकी ज़िंदगी है, यानी कि वही उसका लाइफ टाइम है। जब तक कोई वेरिएबल मेमोरी में मौजूद है वो ही उसकी लाइफ है या लाइफ टाइम है। Different type of variable have different life time. मुख्तलिफ टाइप के वेरिएबल मुख्तलिफ तरह की लाइफ टाइम या ज़िंदगी रखते हैं। मुख्तलिफ टाइप के वेरिएबल जो हमने देखे थे उसमें पहला था ग्लोबल वेरिएबल। ये मैंने बताया था पिछली वीडियो में कि ग्लोबल वेरिएबल क्या होता है, ऐसा वेरिएबल जो पूरे प्रोजेक्ट के अंदर एक्सेसिबल हो। फिर उसके बाद ऐसा वेरिएबल जो किसी एक फॉर्म या किसी एक पेज के ऊपर एक्सेसिबल है तो उसको फॉर्म वेरिएबल कहते हैं। और ऐसा वेरिएबल जो किसी एक फॉर्म के अंदर ख़ास प्रोसीजर, पर्टिकुलर प्रोसीजर के अंदर लिखा गया है, उस वेरिएबल को प्रोसीजर वेरिएबल कहते हैं। तो सेम यही सूरत हाल है कि इसी बेस के ऊपर इनकी लाइफ है, यानी कि जो इधर वेरिएबल लिखा गया है उसकी लाइफ इसके अंदर अंदर ही है। जितनी देर तक ये प्रोसीजर चलेगा, ये कोड ऑफ ब्लॉक चलेगा, तब तक उस वेरिएबल की लाइफ होगी। सेम सूरत हाल फॉर्म के ऊपर है, जब तक वो फॉर्म रिमेन रहेगा या उसको कॉल करते रहेंगे तो वो फॉर्म के अंदर जो वेरिएबल है उसकी लाइफ रहेगी। और ग्लोबल प्रोजेक्ट का मतलब है कि जो वेरिएबल इस लेवल पर डिक्लेयर किया गया है उसकी लाइफ भी इतनी है, जब तक वो या जब तक वो सॉफ्टवेयर चल रहा है या जब तक वो एप्लीकेशन चल रही है तब तक उस वेरिएबल की लाइफ है। यानी कि सादा अल्फाज में आप इस तरह कह सकते हैं कि जो वेरिएबल जिस लेवल पर डिक्लेयर किया गया है या जिस लेवल पर मौजूद है वो चीज़ जब तक रन फॉर्म में है तो तब तक उसकी लाइफ भी है। Life time of global variable यानी कि जो वेरिएबल इस लेवल पर डिक्लेयर किया गया था, global variable exist in the memory as long as application is running. जैसे ही सॉफ्टवेयर चलता रहेगा वैसे ही वो वेरिएबल भी मेमोरी में एग्जिस्ट होगा। Any part of the application can access these variable. Application के किसी पार्ट में इस वेरिएबल को एक्सेस किया जा सकता है। व्हेन द एप्लीकेशन एंड्स, जब एप्लीकेशन एंड होती है, all global variable are destroyed. तो जैसे ही एप्लीकेशन बंद होती है तो तमाम ग्लोबल वेरिएबल भी ख़त्म हो जाते हैं। Life time of local variable, local variable या variable declare in dim statement, dim statement जो हम फॉर्म के अंदर डिक्लेयर करते थे, retain their values in the memory as long as control remain in the particular procedure. तो कह रहा है जब तक वो पर्टिकुलर प्रोसीजर के अंदर डिक्लेयर किया गया वेरिएबल है हम उसको प्रोसीजर को कॉल करते रहेंगे तब तक वो वेरिएबल रहेगा। As the control exist from the procedure, जैसे ही वो कंट्रोल या प्रोसीजर से बाहर आएगा तो all variable declare in the procedure are also destroy. तो जैसे ही प्रोसीजर खत्म होगा तो वहाँ वेरिएबल भी डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। If the procedure is call again, जैसे दोबारा प्रोसीजर को कॉल किया जाएगा the local variable are again declare in the memory, तो दोबारा ही लोकल वेरिएबल बनेगा, यानी कि पहले वाला नहीं रहेगा। जैसे दोबारा प्रोसीजर को कॉल किया जाएगा फिर नया वेरिएबल डिक्लेयर किया जाएगा। इस चीज़ को समझने के लिए एक छोटी सी एग्जांपल है कि write a program that declare sub program एक छोटा सा प्रोग्राम बनाएंगे उसके अंदर। This sub program declares a local variable. इस सब प्रोग्राम के अंदर एक लोकल वेरिएबल होगा। लोकल वेरिएबल का मतलब है कि वो प्रोसीजर लेवल पे होगा। उसके साथ क्या होगा, increment its value by one, display its, हर दफ़ा उसकी वैल्यू एक इंक्रीमेंट होगी व्हेन इट कॉल्ड, जब भी उसको कॉल किया जाएगा। The program call its three time, program को थ्री टाइम कॉल किया जाए। ये वही चीज़ है, start new E X project design किया इस तरह के फॉर्म के ऊपर एक बटन लगा दिया, उसका कोई भी नाम लिख दें पर लाइफ टाइम। तो डबल क्लिक करने पे इस बटन के ऊपर हम ये कोडिंग लिखेंगे। कोडिंग क्या लिखेंगे कि ये तो वही मेन आ गया जो हम पहले लिखते थे, private sub command click event के ऊपर, यानी कि ये वाला, कि ये वाला जो है ये क्लिक इवेंट के ऊपर ये काम करे। क्या काम करे, कॉल करेगा एक प्रोसीजर को, उसका नाम क्या है, शो मी। अब ये देखेगा कि पूरे प्रोजेक्ट के अंदर शो मी किधर है, इधर से देखना शुरू करेगा कि इसको इधर शो मी नज़र आया तो इसको कॉल करेगा। शो मी के अंदर आ गया। शो मी के अंदर आने के बाद क्या होगा कि सबसे पहले वो एक वेरिएबल डिक्लेयर किया गया है एन को, यानी कि एक लोकल वेरिएबल को डिक्लेयर किया गया है जिसके ऊपर ये प्रोग्राम चल रहेगा, यानी कि जिसकी बेस पे ये प्रोग्राम चल रहा है कि हर दफ़ा उसको कॉल करने पे उसकी वैल्यू इंक्रीमेंट हो। तो पहली दफ़ा जब इसको कॉल किया तो इसकी एक वैल्यू के अंदर इंक्रीमेंट हो गया, यानी कि एन में अंदर फ़र्ज़ करें जो भी था ज़ीरो था, तो ज़ीरो के अंदर एक जमा होकर फिर दोबारा एन को दे दिया, अब एन के पास वन है तो प्रिंट करा दिया एन, तो इस तरह प्रिंट हो जाएगा वन। प्रोसीजर ख़त्म हुआ, कंट्रोल दोबारा इधर आया, ये लाइन ख़त्म हो गई थी, अब कंट्रोल इधर आ जाएगा। उसके बाद क्या देखेगा, फिर है कॉल शो मी, इस तरह दोबारा इसको कॉल किया शो मी को, फिर वन प्रिंट हो गया, फिर कॉल किया शो मी को ये वाला, फिर वन प्रिंट हो गया। हर दफ़ा इंक्रीमेंट का हमने फंक्शन लगाया कि वैल्यू इंक्रीमेंट करती रहे, लेकिन हर दफ़ा वन वन शो करवा रहा है, हालांकि इसको वन टू थ्री शो करवाना चाहिए था, लेकिन ये इसलिए नहीं शो करवा रहा क्योंकि इधर हमने यही कंसेप्ट समझना है कि लोकल वेरिएबल क्या है और ग्लोबल वेरिएबल क्या है। चूँकि ये एक प्रोसीजर के अंदर लिखा गया है एन, तो ये एक लोकल वेरिएबल है, ये जो है ये एक लोकल प्रोसीजर है या लोकल इन्वायरमेंट है। इसी वजह से जैसे ही ये प्रोसीजर ख़त्म होता है तो इस लोकल वेरिएबल की वैल्यू ख़त्म हो जाती है, ये डिस्ट्रॉय हो जाता है। फिर जब इसको दोबारा कॉल किया जाता है, फिर वेरिएबल डिक्लेयर किया जाता है, फिर उसको वैल्यू साइन की जाती है, फिर उसको प्रिंट किया जाता है, तो फिर वो यानी कि एक ही चीज़ वो बार बार रिपीट करता रहता है। यानी कि ऐसा नहीं है कि जो पहली वैल्यू उसको स्टोर किया, क्योंकि वो ग्लोबल नहीं है, वो प्राय लोकल है। लोकल का मतलब है कि जैसे ही प्रोसीजर ख़त्म हुआ वो वेरिएबल भी फिनिश। तो इसको बताया गया है कि the above example call the procedure show me three time, three time हमने इसको कॉल किया, ईच टाइम वन इज डिस्प्ले, हर दफ़ा वन डिस्प्ले हो गया। The reason is that when the control enter in the procedure and declare as initialize to zero, जैसे ही इधर प्रोसीजर इसके अंदर एंटर होता है तो वो देखता है कि एन क्या है, एन को इनिशियलाइज कर दिया गया है ज़ीरो से, क्योंकि एन के पास कोई वैल्यू नहीं है। The statements n is equal to n plus one make it one and display this value. तो यही चीज़ इसको वन डिस्प्ले करने पे मजबूर करती है, क्योंकि इधर फ़र्ज़ करें ज़ीरो है एन के पास, तो ये वन प्लस ज़ीरो तो ज़ीरो हो जाएगा। When the control leaves the procedure n is destroyed from the memory because it is local variable. जैसे ये प्रोसीजर कंप्लीट होता है तो एन की वैल्यू फिनिश हो जाती है और एन के पास जो वन था वो अब ख़त्म हो गया। When the procedure is call again, दोबारा जब प्रोसीजर को कॉल किया जाता है सेम प्रोसीजर इज रिपीट, यही काम दोबारा रिपीट किया जाता है। That is way each time one is display, यानी कि एक ही चीज़ बार बार वो कॉल की जा रही है।
कंसेप्ट यही समझना है कि लोकल के अंदर हर दफ़ा एन की वैल्यू जो वन थी वो ख़त्म हो जाती है, फिर ज़ीरो से शुरू होती है, फिर वन आती है, फिर ज़ीरो हो जाती है, फिर वन आती है। ज़ीरो ज़ीरो तब होती है जब वो जिस प्रोसीजर के अंदर है उस प्रोसीजर का एंड हो जाए। सेम यही चीज़ है, आप फ़र्ज़ करें प्रोसीजर ये लोकल वेरिएबल है, इसके अंदर एन को डिक्लेयर किया जाता है पहले ज़ीरो से, उसके वैल्यू हो जाती है वन। जैसे ही प्रोसीजर ख़त्म होता है तो ये तमाम वैल्यू ख़त्म हो जाती हैं। फिर जब दोबारा कॉल किया जाता है फिर उसके पास एन के पास ज़ीरो होती है और उसको वन दे दी जाती है। फिर जब प्रोसीजर ख़त्म होता है तो ये वैल्यू ख़त्म हो जाती है। फिर जब प्रोसीजर कॉल किया जाता है उसके पास ज़ीरो होती है और वन वैल्यू साइन की जाती है, तो जैसे प्रोसीजर ख़त्म होता है वो वैल्यू ख़त्म हो जाती है। तो ये कंसेप्ट था इसका। स्टैटिक वेरिएबल्स, ये बहुत अहम चीज़ है प्रोग्रामिंग के अंदर और इंटरव्यू क्वेश्चन में भी बहुत पूछा जाता है। Static variable is a type of local variable, यानी कि ये लोकल वेरिएबल की एक टाइप है, ग्लोबल वेरिएबल नहीं, लोकल वेरिएबल की एक टाइप है। डैट रिटेन्स इट्स वैल्यू, ये अपनी वैल्यू रखता है even if the control leaves the procedure. ये लोकल वेरिएबल ही है, लेकिन अगर कंट्रोल जो है वो प्रोसीजर से बाहर आ भी जाए तो ये अपनी वैल्यूज कंटेन रखता है। यानी कि इसकी ये स्पेशल खूबी है या क्वालिटी है कि ये दूसरे लोकल वेरिएबल की तरह बिहेव नहीं करता, लेकिन जैसे ही प्रोसीजर ख़त्म होता है तो ये अपनी वैल्यू कंटेन रखता है। यही इसकी खूबी इसको स्टैटिक बनाती है। स्टैटिक का मतलब आप इस तरह समझ लें जिसके साथ स्टैटिक लगा दिया आपने, उसको ऑर्डर दे दिया कि भाई तुमने स्टैटिक हो जाना है, जम जाना है, खड़े हो जाना है, जम जाना है, उधर रहना है, जो मर्जी हो जाए तुमने अपनी जगह नहीं छोड़नी, तुमने अपनी जगह अवेलेबल रहना है। तो स्टैटिक का मतलब ये समझ लिया आपने। Such variables is declare with static keyword, यानी कि जिस वेरिएबल के साथ स्टैटिक लग गया तो समझ जाएं कि वो वेरिएबल लोकल नहीं रहा, वो एक ग्लोबल टाइप बन गया। Some time it is necessary to remember the value of the last procedure call. ये कहता है कि क्यों कॉल किया जाता है या ऐसा क्यों बनाया जाता है। का बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि हमें प्रोसीजर की लास्ट वैल्यू जो होती है वो हमें याद रखनी पड़ती है, या कोई ऐसा प्रोसेस होता है कि हमें लास्ट वैल्यू चाहिए होती है, इसलिए हम स्टैटिक का कीवर्ड उसके साथ लगा देते हैं कि जो भी लास्ट वैल्यू है आपने उसके ऊपर ही कायम रहना है। ऐसा नहीं है कि प्रोसीजर ख़त्म हो तो आपकी वैल्यू ख़त्म हो जाए। It can be accomplished easily by using static variable, सिर्फ वेरिएबल के साथ स्टैटिक का लफ्ज़ लगाने के साथ। इसकी एग्जांपल देख लेते हैं। ये वही चीज़ है, एक फॉर्म डिज़ाइन किया, उसके ऊपर एक बटन लगाया, बटन लगाने के बाद सेम वही प्रोग्राम है, ये प्राइवेट है। हमने सबसे पहले कॉल किया किसको, शो मी को। ये ऊपर जाके देखेगा कि इधर शो मी है, हाँ इधर है, ये शो मी है, और उसका ये आगे पूरा प्रोसीजर है। इसमें क्या होगा कि पहले उसने देखा स्टैटिक है, यानी कि लोकल वेरिएबल है लेकिन स्टैटिक है एन एज इंटीजर टाइप का। एन के पास अभी ज़ीरो है, उसको वन दे दिया तो अब एन के पास आ गया वन। एन के पास वन आ गया तो प्रिंट कर दिया एन को, तो एन के पास क्या है तो वन, तो इधर वन प्रिंट हो गया। फिर कंट्रोल ख़त्म हो गया, लेकिन जैसे हमने पहले देखा था लोकल की सूरत में हाल में, तब एन की वैल्यू ज़ीरो हो जाती है, यानी कि प्रोसीजर ख़त्म हुआ और एन की वैल्यू भी ख़त्म।
लेकिन इसमें क्या है, क्योंकि स्टैटिक का लफ्ज़ लगा है साथ, तो प्रोसीजर ख़त्म होने के बावजूद भी एन की वैल्यू ख़त्म नहीं होगी। दोबारा कॉल किया शो मी को, कंट्रोल इसके अंदर आया और इसने एन के अंदर एक प्लस कर दिया। पहले एन के पास वन थी, अब एन के पास टू हो गया। तो इधर नीचे एन प्रिंट करवाया तो नीचे एन हो गया टू। सेम वही शो मी तीसरी दफ़ा कॉल किया, एन को वैल्यू फिर एक वन इंक्रीमेंट कर दिया, तो अब एन की वैल्यू होगी थ्री। तो ये फ़र्क है स्टैटिक का कीवर्ड लगाने के साथ और नॉर्मल कीवर्ड के साथ जो हम वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं। सेम सूरत हाल इसको आप समझ लें कि हमने प्रोसीजर के अंदर कोई एक स्टैटिक के साथ वेरिएबल डिक्लेयर किया, तो वो जैसे ही जितनी दफ़ा मर्ज़ी हम उसको प्रोसीजर को ख़त्म करते रहें, लेकिन जिसके साथ स्टैटिक लग गया वो समझ वो जम गया अपनी जगह, अपनी वैल्यू लेके ज़िद्दी बैठ गया कि नहीं मैंने अपनी वैल्यू अपने पास ही रखनी है, मैंने छोड़नी नहीं है। अब वो जहाँ मर्ज़ी आप उसको इधर से कॉल करें या इधर से कॉल करें या इधर से कॉल करें, उसके पास अपनी वैल्यू हो गई। वो अब तब भी ख़त्म होगा जब एप्लीकेशन ख़त्म होगी। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।
अगर कोई क्वेश्चन है कंप्यूटर साइंस के मुतल्लिक वो पूछे। दिए गए क्विज़ के आंसर कमेंट्स करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपनी क्लास वालों के साथ शेयर करें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सज्जाद अहमद की तरफ से सबको सलाम पहुँचे। Visual Basic का चैप्टर नंबर टेन और इसका लेक्चर नंबर फिफ्टी है। After watching this video you will be able to answer this question. ये वीडियो देखने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि इन क्वेश्चन के आंसर कर सकें। Function procedure is not a block of code, yes or no. Functions are easy to maintain, yes or no. Functions are written independently, yes or no. चलें स्टार्ट करते हैं। फंक्शन प्रोसीजर चैप्टर के स्टार्ट में हमने प्रोसीजर की मुख्तलिफ टाइप्स देखी थी, तो ये उसी की एक टाइप है function procedure. A function procedure is a block of code, यानी कि ऐसा ब्लॉक ऑफ कोड होता है जो परफॉर्म सम एक्शन, जो सम एक्शन काम करता है। It is also called the function. हम इसको सिंपल फंक्शन भी कह सकते हैं। जिस तरह हमने सब प्रोसीजर को सिंपल प्रोसीजर कहते हैं, फंक्शन प्रोसीजर को इस तरह सिर्फ फंक्शन कह सकते हैं। It is similar to sub procedure, ये उसी की तरह है जिस तरह सब प्रोसीजर था, लेकिन कुछ इसमें फ़र्क है। फ़र्क क्या है? The difference is that it can return value back to the position where it is called. तो इसमें ये फ़र्क है कि जहाँ से ये कॉल किया गया था, कॉल होने के बाद पूरा प्रोसेस होने के बाद दोबारा जब अपनी जब असल पोजीशन पे आता है तो कुछ ना कुछ वैल्यू रिटर्न करके आता है या कुछ ना कुछ वैल्यू रिटर्न लेके आता है। इसकी एग्जांपल आप इस तरह समझ लें कि अगर कोई टेलर है तो वो अपना कोई सूट देता है काज वाला करवाने के लिए या किसी और काम के लिए किसी और बंदे को, तो तब तक वो उस सूट के ऊपर मज़ीद काम नहीं कर सकेगा जब तक वो सूट या कपड़ा वापस नहीं आएगा। वो काम होने के बाद फ़र्ज़ करें इस्त्री करने के लिए या किसी और काम के लिए उसने भेजा है, तो जब तक वो काम होकर वापस नहीं आएगा उस सूट के ऊपर वो मज़ीद काम नहीं कर सकेगा। तो इसी तरह के जो जिस प्रोसीजर को कॉल किया जाता है वो प्रोसीजर कॉल होता है, वो तमाम पूरा काम होने के बाद जब वो रिटर्न आता है फंक्शन, तो फिर मज़ीद आगे उसके ऊपर कैलकुलेशन होती है। The statement written in the function procedure are execute only if it is called by its name. जैसे उसको उसके नेम के ज़रिए उसको कॉल किया जाता है, यानी कि उसका नाम लेके उसको बुलाया जाता है, तो ही वो कॉल करता है। वो बड़ा ज़िद्दी बंदा है, वो कहता है भाई बस मेरा नाम लेना है तो मैंने आना है, वरना नहीं आना। इस पिक्चर के ज़रिए मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। फ़र्ज़ करें ये हमारा मेन प्रोग्राम है। मेन प्रोग्राम क्या है, उसने पहले स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट किया, दूसरी स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट किया, तीसरी स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट किया, चौथी स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट किया। इसके बाद उसके पास कोई एक फंक्शन प्रोसीजर आ गया या कोई फंक्शन आ गया। अब फंक्शन के अंदर जाएगा, फंक्शन के अंदर जितनी भी स्टेटमेंट होगी उसको एग्जीक्यूट करेगा। पहली, दूसरी, तीसरी, हज़ारों हो सकती हैं, एक दो हो सकती है, पाँच हो सकती हैं, दस हो सकती हैं, जितनी भी उसने स्टेटमेंट फंक्शन के अंदर लिखी हुई हैं वो स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करने के बाद वो दोबारा इधर ही आएगा, यानी कि इसके नीचे इस तरह। तो फिर आके अपना जहाँ से उसने कंट्रोल छोड़ा था वहाँ से शुरू करेगा, फिर इसको एग्जीक्यूट करेगा, फिर इसको, फिर इसको, फिर इसको, और फिर हमारा प्रोग्राम एंड हो जाएगा। यानी कि जहाँ से फंक्शन को कॉल किया जाता है वहाँ ही आके उसने दोबारा अपना काम स्टार्ट करना होता है। और इसमें फ़र्क ये है कि कुछ ना कुछ वैल्यू रिटर्न लेके आता है। फिर वही एग्जांपल, अगर आप किसी छोटे बहन भाई को अपना कोई काम कहते हैं कि ये चीज़ लेके आओ और ये लो पैसे, तो आप तब तक उसका वेट करते हैं जब तक वो कोई चीज़ रिटर्न नहीं कर देता। यानी कि तब तक आप आगे नहीं काम कर सकते जब तक वो घर का सामान या कोई चीज़ नहीं लेके आता, तब तक आप उसका वेट करते हैं। When a user defined function procedure is called the control move to the function. जैसे ही किसी को कॉल किया जाता है तो कंट्रोल उसके अंदर चला जाता है। All statement of the function execute, इसके अंदर जितनी स्टेटमेंट होंगी वो तमाम एग्जीक्यूट होंगी। फिर उसके बाद then control again move back to the point where function कोई वाज कॉल्ड, तो दोबारा फिर फंक्शन वहाँ ही आ जाएगा जहाँ उसको कॉल किया गया था, जिस जगह, along with possible return value, और उसके साथ जो उसके साथ रिटर्न वैल्यू हुई हैं। रिटर्न वैल्यू क्या है इसको मज़ीद प्रोग्रामिंग की दुनिया में आगे देखेंगे। फंक्शन लिखने के फ़ायदे क्या हैं, एडवांटेजेस ऑफ फंक्शन। फंक्शन लिखने के फ़ायदे क्या हैं? ईजियर टू कोड, हमें कोड लिखने में आसानी हो जाती है। A lengthy program can be divided into small function, एक बड़े काम को हम छोटे छोटे फंक्शन में काम डिवाइड कर देते हैं। It is easy to write small function instead of writing a long program. ये बहुत आसान है कि हम छोटे छोटे फंक्शन लिखें। मसलन किसी से कह दिया कि तुम ये काम कर दो प्रिंट वाला, किसी से कह दिया तुम ईमेल वाला काम कर लो, किसी से कह दिया कि तुम वर्ल्ड वाला काम कर लो, इस तरह किसी से कह दिया कि तुम जितने भी सब्सक्राइबर हैं उनको देखो। तो यानी कि एक बड़ा प्रोग्राम को लिखना, मेंटेन करना ज़रा मुश्किल हो जाता है बजाय उसके कि जो छोटे छोटे प्रोग्राम या छोटे छोटे मॉड्यूल में लिखे गए चीज़ें हैं। Function is written to solve particular problem, function को एक पर्टिकुलर प्रॉब्लम के लिए लिखा जाता है। A programmer can focus attention of the on a specific program, तो इस तरह वो किसी एक स्पेसिफिक प्रॉब्लम के ऊपर अपना फोकस रखते हैं। It make programming easier, तो इस तरह प्रोग्रामिंग को आसान बनाया जाता है।
ईजी टू मॉडिफाई, इसको मॉडिफाई करना आसान होता है क्योंकि हमें पता चल चुका होता है कि कौन सा फंक्शन काम नहीं कर रहा, तो हम सिर्फ उसी के अंदर जाके देखें। इसकी एग्जांपल मैं आपको घर में एक घरेलू एग्जांपल देता हूँ। फ़र्ज़ करें आपने बिरयानी बनानी है, तो बिरयानी में आपको क्या चाहिए? सबसे पहले आपको चावल चाहिए। तो बजाय इसके कि आप ज़मीन के अंदर चावल बीजें, फिर उसका बड़े होने का इंतज़ार करें और चावल जब बन जाए तो तब उसका आप उसको तोड़ें और घर में लेके आके उसको पकाएं। फिर उसके बाद आपको चाहिए दही, बजाय कि इसका आप घर में भैंस रखें, उसका दूध लें और उसका दही जमाएं, तो फिर दही। और उसके बाद आपको चाहिए बिरयानी मसाला, बजाय इसके कि आप घर में ज़मीन में बिरयानी मुख्तलिफ टाइप की जड़ी बूटियाँ उगाएँ, काली मिर्च, ज़ीरा, जो भी चीज़ें होती हैं, और उनको फिर जब वो बड़ी हो जाएँ, महीने बाद, साल बाद जब भी बड़ी हों, तो तब आप उनका एक बिरयानी मसाला बनाएं।
और गोश्त हासिल करने के लिए बजाय इसके कि आप एक घर में मुर्गी रखें, उसके अंडों का वेट करें, फिर मुर्गी को अंडों पर बैठाएं और फिर जब उसके अंडों में से चूज़े निकले वो बड़े हों तो आपके पास एक तब जाके बहुत वाफर मकदार में गोश्त अवेलेबल हो। तो इससे अच्छा नहीं है कि मार्केट में जो गोश्त अवेलेबल है उसको इस्तेमाल किया जाए, तो ऐसा ही हम करते हैं।
इसके बाद जो जो भी चीज़ें हैं आपको कोई चीज़ बाज़ार से ना लानी पड़े, हर चीज़ आपने खुद करनी है। तो इस तरह जाके एंड पे जाके आपने एक बिरयानी तैयार करनी है। तो ये क्या होगा, एक बहुत लेंथी प्रोसेस है, इसको मेंटेन करना बहुत मुश्किल है। बजाय इसके कि हम क्या करते हैं, एक बनी बनाई चीज़ ले आते हैं बिरयानी मसाला बाज़ार से, और चावल भी बाज़ार से ले आते हैं, दही भी बाज़ार से ले आते हैं, यानी कि हर चीज़ हमें एक बनी बनाई मिल जाती है। तो हम उसका क्या करते हैं, फिर एक प्रोडक्ट बना लेते हैं जिसको हम बिरयानी का नाम देते हैं। सेम यही हाल प्रोग्रामिंग की दुनिया में है, हर चीज़ किसी न किसी ने थोड़ी थोड़ी बना कर रखी हुई है, तो फिर जो उनको कॉपी करता है तो फिर वो अपनी सेंस के मुताबिक एक प्रोडक्ट के अंदर उनको एग्जैक्ट लोकेशन के ऊपर उनको लिख देता है या पेस्ट कर देता है, उधर से कॉपी करके उधर पेस्ट कर देता है, तो एक सॉफ्टवेयर बन जाता है। तो सेम यही हाल इधर है कि ईजी टू कोड है, यानी कि हमें रियल लाइफ में भी जो चीज़ें हैं छोटी छोटी डिवाइड हुई हों तो हम इजीली काम उनको करा सकते हैं। फिर ईजी टू मॉडिफाई भी है, ईजी टू मेंटेन है, यानी कि उनको मेंटेन भी करना आसान है। फिर रीयूजेबिलिटी है, यानी कि हम उसको एक दफ़ा कोड लिख दिया तो फिर उसको रख दिया लिख के, तो कोई और बंदा भी उसको यूज़ कर सकता है, या एक प्रोग्राम बार बार एक सॉफ्टवेयर के अंदर मुख्तलिफ जगह इस्तेमाल हो सकता है। फिर लेस प्रोग्रामिंग टाइम है, इसके अंदर टाइम बहुत कम लगता है क्योंकि एक चीज़ लिख तो गई है। फ़र्ज़ करें कोई एक प्रोग्राम है, ईमेल सेंड करना, जितने भी लोग हैं, जितने भी हमारे पास ईमेल है या एसएमएस सेंड करना है, तो उसका एक प्रोग्राम लिखा गया है। तो बजाय कि कोई आने वाली दुनिया तक आने वाले दिनों में हर कोई अपने अपना प्रोग्राम लिखे कि मैंने ईमेल कैसे सेंड करनी है, एक बना बनाया प्रोग्राम जो इंटरनेट पे अवेलेबल है हर कोई उसको कॉपी करे और अपना काम करे। कौन सी चीज़ ईजी है आप खुद सोच सकते हैं। तो इस तरह प्रोग्रामिंग के अंदर ये फंक्शन के मुख्तलिफ काम है। अगर हम अपने जिस्म के ऊपर भी नज़र दौड़ाएँ रियल लाइफ में, तो अगर हर काम हमें मुंह से करना पड़ जाता है तो बहुत मुश्किल हो जाता है। यानी कि अगर हमने पैदल चलना तो मुंह के ज़रिए, कोई खाना खाना मुंह के ज़रिए, कोई और काम करना तो मुंह के ज़रिए, तो फिर इसके लिए मुख्तलिफ छोटे छोटे मॉड्यूल बना दिए गए हैं, फंक्शन बना दिए गए हैं, जो कि मुख्तलिफ़ चीज़ों को असाइन कर दिए गए हैं। हाथ को कह दिया कि तुम्हारा ये काम है, पाँव को कह दिया तुम्हारा ये काम है, दिल को कह दिया तुम्हारा ये काम है, मैदा, जिगर, हर किसी को अपना अपना काम दे दिया। तो ये छोटे छोटे फंक्शन लग गए हमारे जिस्म के अंदर और ओवरऑल हमारा जिस्म एक या पूरा एक इंसान एक प्रोडक्ट बन गया। तो यही हाल प्रोग्रामिंग के दुनिया के अंदर है कि छोटे छोटे फंक्शन बना के रख दिए जाते हैं मुख्तलिफ प्रॉब्लम के रिलेटेड, तो फिर उनको आपस में मर्ज करके एक प्रोडक्ट बना दी जाती है। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।
अगर कोई क्वेश्चन है कंप्यूटर साइंस के मुतल्लिक वो पूछे। दिए गए क्विज़ के आंसर कमेंट्स करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपनी क्लास वालों के साथ शेयर करें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सज्जाद अहमद की तरफ से सबको सलाम पहुँचे। Visual Basic का चैप्टर नंबर 10 और इसका लेक्चर नंबर 51। चलें स्टार्ट करते हैं। After watching this video you will be able to answer this question. Private is accessible everywhere, yes or no. Return value must be integer, yes or no. We return the value with function name, yes or no. Function को लिखने का सिंटैक्स क्या है? The basic syntax for the function is as follow. एक प्राइवेट का कीवर्ड लिखा जाता है और फंक्शन का लफ्ज़ लिखा जाता है। प्राइवेट का आपको पता है कि क्यों लिखा जाता है कि ये एक्सेस स्पेसिफायर है, यहाँ पब्लिक भी हो सकता है या प्राइवेट भी हो सकता है। फंक्शन ये डिसाइड करेगा प्रोग्रामिंग की दुनिया में कि अब वो एक फंक्शन शुरू होने लगा है। फंक्शन नेम आएगा, कोई भी फंक्शन का नेम और उसके पैरामीटर उसके साथ टाइप। मसलन पैरामीटर अगर ए है तो साथ उसकी टाइप इंटीजर टाइप की, और इधर एज के साथ आएगा रिटर्न टाइप, यानी कि कोई भी काम करने के बाद जो उसको रिटर्न मिलना है, क्योंकि फंक्शन की खसूसियत यही है कि कोई ना कोई चीज़ रिटर्न करता है। ये उसकी बेसिक लाइन होगी पहली, और इसके अंदर जितनी भी स्टेटमेंट्स हमने एग्जीक्यूट करानी है, यानी कि कोई भी हमने काम करवाना है तो वो उसके अंदर आएगा। फिर उसके बाद फंक्शन का name is equal to return value, यानी कि जो रिटर्न वैल्यू होगी वो दोबारा फंक्शन के नेम को ही रिटर्न कर दी जाएगी। और एंड फंक्शन ये शो करेगा कि फंक्शन एंड हो गया है। अब उनको थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन किया गया कि ये लफ्ज़ क्या काम करते हैं। प्राइवेट वही है कि इंडिकेट करता है कि इसकी एक्सेसिबिलिटी क्या है या स्कोप क्या है। फंक्शन ये इंडिकेट करता है कि फंक्शन शुरू हो गया। फंक्शन का नेम, जिस फंक्शन को हमने कॉल करना है वो नेम आएगा इधर। पैरामीटर जो हमने देने हैं पैरेंथेसिस के अंदर वो आएंगे। रिटर्न टाइप जो फंक्शन एग्जीक्यूट या स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट होने के बाद जो रिटर्न करेगा वो रिटर्न टाइप होगी। और एंड फंक्शन ये शो करेगा कि फंक्शन एंड हो गया है। रिटर्न टाइप क्या चीज़ है? The return type of the function indicate the type of value that will be return by the function. ये शो करेगा कि कौन सी वैल्यू कौन सी वैल्यू फंक्शन रिटर्न करेगा। इसी तरह returning a value from function, function के थ्रू कौन सी वैल्यू रिटर्न होती हैं उसके मुतल्लिक बयान किया गया है इसके अंदर। ये function can return a value back to calling point, जहाँ से उसको कॉल किया गया था वहाँ उसको एक बैक जब फंक्शन एग्जीक्यूट हो जाता है तो उसको कोई ना कोई वैल्यू रिटर्न की जाती है।
इसी चीज़ को समझने के लिए एक प्रोग्राम दिया गया, write a program that inputs marks as a text box and pass marks to the function. The function calculate the grade and return back. Function क्या करेगा, मार्क्स लेगा और उस मार्क्स के रिलेटेड कोई ना कोई ग्रेड जनरेट करेगा और फिर दोबारा उधर ही आ जाएगा जहां उसको कॉल किया गया था। The grade is finally displayed the message box, वो ग्रेड फाइनली मैसेज बॉक्स में शो होंगे। ये वही चीज़ है जो हमने पहले एक स्टैंडर्ड प्रोग्राम शुरू किया और उसके अंदर ये टेक्स्ट बॉक्स लगाया, ये लेबल लगाया और ये बटन लगा दिया। उसके अंदर ये इधर से लाइन से नीचे से शुरू करते हैं। जो हमारा पहला स्टैंडर्ड मेन प्रोग्राम होता है वो इधर से शुरू होता है। प्राइवेट सब कमांड क्लिक क्लिक होने पे क्या होना, डिम मार्क्स एज इंटीजर, कोई भी मार्क्स आएंगे वो इंटीजर टाइप के हैं और जी आर ग्रेड के लिए एक वेरिएबल डिक्लेयर कर दिया था कि जो भी ग्रेड आएगा वो जी आर में स्टोर होगा। टेक्स्ट बॉक्स वन के ज़रिए जो भी टेक्स्ट आएगा वो मार्क्स के अंदर स्टोर कर दिए। फ़र्ज़ करें इधर अस्सी आते हैं या एटी आते हैं। उसके बाद एक ग्रेड के फंक्शन को उन्होंने कॉल किया। यहाँ याद रखें कि जो प्रोसीजर था पहले उसके साथ C A double L call का लफ्ज़ लिखा जाता था, लेकिन यहाँ सिर्फ उसका नाम कॉल किया गया है फंक्शन का, यानी कि इसके साथ सी ए डबल एल का लफ्ज़ नहीं लिखा गया, सिर्फ फंक्शन का नाम लिखा गया है। प्रोसीजर फंक्शन में हम C A double L call भी लिखते थे, लेकिन यहाँ सिर्फ हम उसका नाम लिखेंगे ग्रेड। तो ग्रेड क्या चीज़ है, ये दोबारा जाएगा अपने कंट्रोल के अंदर और देखेगा कि ग्रेड नाम की कोई चीज़ मेरे पास अवेलेबल है या नहीं है। तो इधर जब आएगा तो उसको ग्रेड नाम का एक फंक्शन मिलेगा और उसको साथ एक चीज़ भी रिक्वायर्ड है, वो क्या है, एक वेरिएबल एम, एक वेरिएबल जो कि इंटीजर टाइप का होगा। और जब ये काम होने के बाद एज स्ट्रिंग यानी कि ये रिटर्न वैल्यू जो होगी वो, इसको हम बाद में देखते हैं। जैसे वो कंट्रोल ग्रेड के पास आएगा और साथ देखेगा कि इसको एक वैल्यू भी चाहिए, यानी कि इसको चलने के लिए इसकी ऑक्सीजन चाहिए या इसको कोई एक नेसेसरी पार्ट चाहिए, वो है एम और वो इंटीजर टाइप का है। तो क्या जब ग्रेड इधर से चला और साथ इसने अपने मार्क्स ले लिए, ये वाले मार्क्स इधर चले जाएंगे एम के पास, ये वाली कॉपी एक होके एम के पास चला जाएगा। अब इसके अंदर जो 80 मार्क्स आए हैं, एक और वेरिएबल डिक्लेयर किया जी का ग्रेड के लिए, वो स्ट्रिंग टाइप। इफ कंडीशन हमने पहले पढ़ी थी कि इफ कब लगाते हैं, इफ मार्क्स यानी कि जो भी एम के अंदर मार्क्स आए हैं वो बड़े हैं 80 से तो ग्रेड दे दो ए, एल्स इफ मार्क्स बड़े हैं 60 से तो ग्रेड दे दो बी, एल्स इफ मार्क्स अगर बड़े हैं 40 से तो ग्रेड दे दो सी, एल्स ग्रेड दे दो एफ, यानी कि अगर इनमें से कोई कंडीशन भी ट्रू नहीं है तो फिर एफ ग्रेड दे दो। ज़ाहिर सी बात है इस इफ़ में से कोई ना कोई एक इफ़ ने चलना ही चलना है और जो भी चलाओ उसमें से एक जी की वैल्यू आएगी, या इधर से या इधर से या इधर से या इधर से, जो भी जी की वैल्यू आएगी वो इसमें होगी और हम ये दोबारा साइन कर देंगे फंक्शन के नेम को जो कि नाम है ग्रेड का। हमने पहले ही पढ़ा था कि रिटर्न वैल्यू कैसे करते हैं, जो भी वैल्यू आती है वो फंक्शन के नेम को साइन कर देते हैं।
तो वो वैल्यू फंक्शन के नेम को साइन कर दी ग्रेड को। अब ग्रेड के पास क्या है, फ़र्ज़ करें अस्सी मार्क्स हैं तो ग्रेड के पास ए है। अब ए वैल्यू वो दोबारा लेके इधर से ये फंक्शन एंड हो गया, ये कंट्रोल पूरा ख़त्म हो गया। ये ख़त्म होने के बाद जो भी वैल्यू आएगी वो जी आर को साइन हो जाएगी इधर इस तरह। इधर से जो भी वैल्यू आएगी ग्रेड के अंदर फंक्शन चलने से जो भी वैल्यू आएगी वो जी आर को मिल जाएगी और मैसेज बॉक्स शो हो जाएगा। उसके बाद योर ग्रेड इज़ और साथ जी आर की वैल्यू जो भी उसके अंदर आएगी, और वो स्ट्रिंग टाइप की है, क्योंकि इधर आप देखें इस यहाँ लिखा हुआ है एज स्ट्रिंग, तो इसका मतलब होता है जो भी वैल्यू रिटर्न होगी वो स्ट्रिंग टाइप की रिटर्न होगी। चूँकि A B C D are strings types, so यहाँ एज ए स्ट्रिंग उसको डिक्लेयर किया गया कि जो भी वैल्यू रिटर्न होगी वो स्ट्रिंग टाइप की होगी। Enter marks in text box and click the button, कह रहे हैं कि इसमें एंटर मार्क्स करें कोई भी, इधर फर्ज किया सेवेंटी फाइव एंटर किए गए हैं तो इसका ग्रेड आ जाएगा बी। How is work, ये मैंने बता दी कि ये कैसे काम करता है। Thank you for watching, अल्लाह हाफिज़।
अगर कोई क्वेश्चन है कंप्यूटर साइंस के मुतल्लिक वो पूछे। दिए गए क्विज़ के आंसर कमेंट्स करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपनी क्लास वालों के साथ शेयर करें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सज्जाद अहमद की तरफ से सबको सलाम पहुँचे। Visual Basic का चैप्टर नंबर टेन और उसका लेक्चर नंबर फिफ्टी टू है। चलें स्टार्ट करते हैं। After watching this video you will be able to answer this question. ये वीडियो देखने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि नीचे कमेंट्स में इनके आंसर कर सकें। By reference there is only one variable exist, yes or no. By reference there is two variable exist, yes or no. Function can not return any value, yes or no. चलें स्टार्ट करते हैं। आर्गूमेंट पासिंग मैकेनिज्म, कि किसी भी फंक्शन को जब उसके आगे ब्रैकेट के अंदर कोई भी आर्गूमेंट पास किए जाते हैं तो उसके कितने तरीके हैं। उसके यहाँ दो तरीके बयान किए गए हैं। पास बाय रेफरेंस, रेफरेंस के ज़रिए यानी कि किसी चीज़ का रेफरेंस दे देना, या पास बाय वैल्यू या उसकी वैल्यू ही पास कर देना। चलें दोनों एक एक करके देखते हैं। पास बाय रेफरेंस का क्या मतलब है? This is default mechanism used by Visual Basic. Visual Basic की तरफ से जो डिफ़ॉल्ट है वो पास बाय रेफरेंस का मैकेनिज्म है। When arguments are passed by reference to a procedure or function, the address of this argument are provided to a called procedure. It means that procedure access the actual value of the argument in the memory. जब किसी का रेफरेंस दे दिया जाता है तो फिर उसका जो एक्चुअली कॉन्टैक्ट है वो ही उसको पास हो जाता है, यानी कि एक्चुअल वैल्यू जो एड्रेस के अंदर पड़ी हुई है वो एक्सेस हो जाती है। If the procedure change the value of the argument, अगर प्रोसीजर के अंदर उस आर्गूमेंट की वैल्यू चेंज होती है तो it's means that कि वो ओरिजिनल जो है वो चेंज हो रही है। The change it's visible in the calling code.
तो यही चेंज जो कॉलिंग कोड है उसके ज़रिए आपको नजर आएगा। एग्जांपल देख लेते हैं उसकी एक। Write a program that input number text box and pass a function by reference, the function return square and set its value to zero. यानी कि ऐसा फंक्शन लिखना जिसमें कोई एक नंबर लेता है यूज़र से टेक्स्ट बॉक्स के थ्रू और उसका स्क्वायर वापस करना है, और स्क्वायर वापस करने के बाद साथ ही उसकी वैल्यू भी ज़ीरो कर देनी है। सबसे पहले हम इधर से शुरू करते हैं जो हमारा मेन प्रोग्राम है। डिम ए एज इंटीजर, यानी कि पहला जो नंबर हमने लेना है उसको इंटीजर टाइप करा दिया, और एस एज इंटीजर जो कि उसका स्क्वायर वापस करेगा उसके लिए हमने एस डिक्लेयर कर दिया। टेक्स्ट बॉक्स के थ्रू कोई भी वैल्यू आएगी वो ए के अंदर चली जाएगी। फिर मैसेज बॉक्स शो हो जाएगा value in the before function call is a, कि कोई भी जो वैल्यू थी फंक्शन को कॉल करने से पहले वो ए की वो शो करेगा, ताकि ये शो करवाना हो कि पहले क्या वैल्यू थी बाद में क्या वैल्यू थी। ए की जो भी वैल्यू थी फर्ज करें इधर किसी ने पाँच एंटर किया था तो इधर शो हो जाएगा पाँच। फिर स्क्वायर का फंक्शन कॉल होगा, वो एस क्यू आर ढूंढेगा कि मेरे अंदर एस क्यू आर कोई चीज़ है, तो इधर तक आके देखेगा एस क्यू आर है, हाँ उसको कितने पैरामीटर चाहिए, एक उसको पैरामीटर चाहिए वो भी इंटीजर टाइप का। तो इधर से जो भी फाइव एंटर हुआ वो इंटीजर टाइप का है, वो इधर चला जाएगा एक्स के पास, और एक्स इंटू एक्स पाँच इंटू पाँच पच्चीस हो जाएगा, तो वो मिल जाएगा स्क्वायर को, और साथ ही एक्स को वो ज़ीरो कर देगा। एंड फंक्शन हुआ, जो भी वैल्यू है ए की वो चेंज हो गया क्योंकि एक्स और ए अभी एक ही चीज़ है, इसी चीज़ को रेफरेंस कहते हैं। तो दोबारा फंक्शन चला तो दोबारा मैसेज बॉक्स चला, square of the a is, तो इधर एस की वैल्यू आ जाएगी पच्चीस। फिर message box value is after function call a, तो ए की वैल्यू आ जाएगी कॉल करने के बाद ज़ीरो, क्योंकि उसने ज़ीरो कर दिया। ये मैंने लिखा भी है, अगर बाय रेफरेंस हो तो एक ही वेरिएबल होता है और वो चेंज हो जाता है, बाय वैल्यू हो तो दो अलग अलग वेरिएबल होते हैं और फिर नो चेंज, यानी कि ओरिजिनल के अंदर कोई चेंजिंग नहीं होती और इसके ओरिजिनल के अंदर चेंजिंग आ जाती है, क्योंकि वो एक ही होता है, वो ही हर कोई उसको चेंज कर रहा होता है। लेकिन बाय वैल्यू के अंदर दो आ जाते हैं वेरिएबल, तो दूसरे को चेंजिंग हो रही होती है, ओरिजिनल वैसे का वैसा ही पड़ा रहता है। इस चीज़ को आप ज़हन नशीन रख लें। इसका आउटपुट इस तरह आएगा कि जैसे ही हम क्लिक करेंगे रन के ऊपर तो एंटर नंबर, हमने दो एंटर किया नंबर, पहले उसकी वैल्यू बताएगा कि ये दो थी, फिर उसका स्क्वायर बताएगा ये चार था, और फिर उसकी वैल्यू बताएगा ज़ीरो था। ये टेक्स्ट बॉक्स पहले ये चला, फिर उसके बाद ये मैसेज बॉक्स शो हुआ, फिर उसके बाद ये स्क्वायर वाला मैसेज शो हुआ, और फिर इसके बाद ए ज़ीरो वाला मैसेज शो हुआ। अब उसको एक्सप्लेन करने लगा कि ये कैसे काम करता है, यानी कि वैल्यू तो प्रोसीजर के अंदर जाके चेंज हुई है, लेकिन उसकी एक्चुअल वैल्यू भी चेंज हो रही है। वो कैसे? क्योंकि हमने रेफरेंस के थ्रू किया था। The above example gets a value from the user, उसने नंबर असर किया text box and pass it to the function by reference, और रेफरेंस के जरिए उसको पास कर दिया। The function return the square of the number and assign to zero x. ये वाली चीज़ जो है वो उसको स्क्वायर रिटर्न कर रही है और साथ ही उसने ज़ीरो को असाइन कर दिया। Statement is actually Storing zero to n. तो यही जो असाइनमेंट स्टेटमेंट है ये वाली, ये एक्चुअली देखने को तो ये एक्स है, लेकिन एक्चुअली ये एन को ज़ीरो कर रही है, क्योंकि दोनों का एक ही वेरिएबल है, दोनों के पास एक ही मेमोरी की लोकेशन है जो कि दोनों के लिए सेम है। बेशक वो इधर से चेंजिंग हो या बेशक वो इधर से चेंजिंग हो, क्योंकि बाय रेफरेंस है, दोनों के पास एक ही वैल्यू है, तो वो चेंज हो जाएगी। तो इधर जो पहले दो था उसको फिर ज़ीरो करके ज़ीरो हो गया। The variable x in the function is actually another name of x. There is only one variable in the memory. Memory में सिर्फ एक ही वेरिएबल है। In even procedure its name is n and in user defined function its name is x. यानी कि ये जो इवन प्रोसीजर है इसके अंदर इसका नेम जो है वो एन है, यूज़र डिफाइंड फंक्शन के अंदर इसका नाम एक्स है। तो इस तरह ये काम करता है। ये मैंने पहले भी बताया कि अगर बाय रेफरेंस हो तो एक वेरिएबल होगा और ओरिजिनल जो होगा फिर जब एक होगा तो वही बार बार चेंज होगा, लेकिन बाय वैल्यू होगा जो कि हम आगे देखने लगे हैं तो दो वेरिएबल होंगे, एक ओरिजिनल होगा और एक उसका कॉपी होगी। तो फिर जो कॉपी होगी वो चेंज होती रहेगी, ओरिजिनल चेंज नहीं होगा बाय वैल्यू में, तो ओरिजिनल नो चेंज। दूसरी टाइप जो है वो पास बाय वैल्यू है। When the arguments are passed by value, जब वैल्यू के ज़रिए पास किए जाते हैं, only the value of actual argument is copy to the call procedure और या फंक्शन। तो जो एक्चुअल वैल्यू होती है वेरिएबल की उसको नहीं कॉल किया जाता, बल्कि उसकी एक कॉपी लेके उसको कॉल किया जाता है और उसी के अंदर चेंजिंग करके रिटर्न किया जाता है जो भी रिटर्न करना हो। तो ओरिजिनल वैल्यू वहाँ की वहाँ सेव रहती है, उसको कुछ भी नहीं होता। If the procedure makes any change in the argument it does not affect the actual argument. The keyword by val is used to indicate that the argument are passed by the value not reference. तो प्रोग्रामिंग की दुनिया में कैसे पता चलेगा कि आपने वैल्यू बाय रेफरेंस पास किया है या बाय वैल्यू? तो अगर हमने बाय बाय डिफॉल्ट तो बाय रेफरेंस हो जाता है, लेकिन अगर हम बाय वैल्यू करना हो तो फिर हमें साथ लगाना पड़ेगा B Y V A L, by val. Same वही चीज़ है, वही काम करना है, वही प्रोग्रामिंग है, लेकिन सिर्फ एक लफ्ज़ का फ़र्क है, उसका नाम है बाय वैल। ये साथ लगाएंगे तो अब उसको पता चल जाएगा कि अब मैंने बाय रेफरेंस नहीं, बाय वैल के ज़रिए, बाय वैल्यू के ज़रिए काम करना है। वही काम किया, पहले पाँच एंटर किया, वो बताएगा कि आपने फंक्शन कॉल करने से पहले इसकी वैल्यू पाँच थी, फंक्शन कॉल करने के बाद इसकी वैल्यू पच्चीस हो गई, और फंक्शन कॉल करने के बाद उसकी बजाय कि वैल्यू ज़ीरो हो, यहाँ तो आप देखें इसको हमने ज़ीरो कर दिया, लेकिन वहाँ आउटपुट में शो करा रहा है कि अब आपकी वैल्यू पाँच की पाँच ही है। तो ये किस तरह काम किया, अब ये देखें इसके पास अलग मेमोरी है और इसके पास अलग मेमोरी है। ये मेन के अंदर है, इसका इसके साथ कोई ताल्लुक नहीं, और ये यूज़र डिफाइन के अंदर है और इसका इसके साथ कोई ताल्लुक नहीं। इस तरह जब बाय वैल्यू चेंज करते हैं तो उसमें ओरिजिनल के अंदर कोई चेंज नहीं आती, क्योंकि ये ओरिजिनल है, ये अपनी जगह अवेलेबल है। लेकिन ये चूँकि यूज़र डिफाइन के अंदर है फंक्शन, तो इसलिए बस यहाँ चेंजिंग आती है।
आप ये देख सकते हैं ये फंक्शन कॉल करने से पहले पाँच है और फंक्शन कॉल करने के बाद भी पाँच है। जब पिछला प्रोग्राम था उसके अंदर फंक्शन कॉल करने से पहले दो था और फंक्शन कॉल करने के बाद वो ज़ीरो हो गया था। फ़र्क क्या है सब प्रोसीजर में और फंक्शन प्रोसीजर में? Sub procedure is declare with sub keyword और फंक्शन प्रोसीजर जो है वो एक फंक्शन का कीवर्ड, रिजर्व कीवर्ड लगता है। प्रोसीजर जो है वो can not return value, function जो है वो एक रिटर्न वैल्यू करता है या कर सकता है। Procedure it call with call keyword, इसके साथ C A double L call लिखना पड़ता है, तो इसके साथ सिर्फ नाम ही उसका लिखना पड़ता है। It call only with the name of the function procedure, सिर्फ उसका नाम बोलो तो वो आ जाएगा। प्रोसीजर के अंदर उसको सी ए डबल एल कॉल लिखना पड़ेगा। Thank you for watching, अल्लाह हाफिज़।
अगर कोई क्वेश्चन है कंप्यूटर साइंस के मुतल्लिक वो पूछे। दिए गए क्विज़ के आंसर कमेंट्स करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपनी क्लास वालों के साथ शेयर करें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सज्जाद अहमद की तरफ से सबको सलाम पहुँचे। Visual Basic का चैप्टर नंबर टेन और उसका लेक्चर नंबर फिफ्टी थ्री है। After watching this video you will be able answer this question. Visual Basic does not allow optional argument, yes or no. Optional is a keyword, yes or no. User has option to provide or skip the arguments, yes or no. चलिए स्टार्ट करते हैं। ऑप्शनल आर्गूमेंट्स यानी कि आपके पास ऑप्शन आ जाती है कि आप आर्गूमेंट को पास करें या ना करें। इस तरह ब्रैकेट के अंदर आपकी मर्ज़ी है कि आप कोई दो वैल्यू या तीन वैल्यू जितनी भी वैल्यू डिफाइन की गई हैं वो पास करें या ना करें, यानी कि वैल्यू दें या ना दें, या स्किप कर दें या प्रोवाइड करें। Visual Basic allows to create procedure या फंक्शन विद ऑप्शनल आर्गूमेंट, यानी कि Visual Basic आपको अलाउ करता है कि आप ऐसा फंक्शन लिखें या ऐसा प्रोसीजर लिखें जिसके अंदर पैरामीटर ऑप्शनल हो। If a procedure has optional argument, अगर प्रोसीजर जो है या फंक्शन जो है उसके पास ऑप्शनल आर्गूमेंट है, ऑप्शन का मतलब है कि आपके पास चॉइस है कि आप आर्गूमेंट्स दें या ना दें। It can be executed with और providing the value for these argument. ये एग्जीक्यूट हो जाएगा कि आप उसको वैल्यू दें या ना दें, यानी कि फंक्शन चल जाएगा। पहले हमने देखा था एक फंक्शन जिसके अंदर हमने आर्गूमेंट पास नहीं था किया, उसने एरर दे दिया था कि एन वाज नॉट डिफाइंड। तो इसमें अगर हमने ऐसा कोई प्रोग्राम बनाना है जिसके अंदर ऑप्शनल हो कि कोई वैल्यू देता है या नहीं देता। फॉर एग्जांपल अगर किसी से सिटी का पूछा जाता है कि आप अपनी सिटी बताएं या आप अपनी कंट्री बताएं, तो ठीक है, अगर उसने वैल्यू दे दी है तो ठीक है, अगर नहीं दी तो कोई बाय डिफ़ॉल्ट एक रख लें। फ़र्ज़ करें अगर किसी को पंजाब का डाटा इकट्ठा किया जा रहा है तो सबसे पहले प्रायोरिटी के ऊपर उसका लाहौर लिख दिया जाता है कि अगर वो ऑप्शन को सिलेक्ट करता है तो ठीक है, नहीं सिलेक्ट करता है तो वो बाय डिफ़ॉल्ट जो है या ऑप्शनल जो उनके पास है उनको देखा जाएगा।
The user has the option to provide या skip value for optional argument. User के ऊपर है कि वो प्रोवाइड करे या स्किप कर दे वैल्यू को। If an argument is specified as optional. बाज़ दफ़ा ऐसा भी होता है कि किसी जगह ईमेल मांगी जाती है, फ़ोन नंबर, ईमेल एड्रेस। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि उस जगह ईमेल मांगी जाती है और वो ऑप्शनल होती है। अगर आप ईमेल देना चाहें तो ठीक है, नहीं देना चाहें तो फिर भी ठीक है। तो इस तरह ये ऑप्शनल प्रोग्रामिंग के अंदर यूज़ होता है। All subsequent arguments in the argument list must also be declare as optional. तो ऑप्शनल वहाँ हमें लिखना पड़ेगा कि ये जो मैंने पहला आर्गूमेंट है या दूसरा आर्गूमेंट है ये मैंने ऑप्शनल डिक्लेयर किया, उसके साथ एक कीवर्ड लिखना पड़ेगा O P T I O N A L optional. The keyword optional is use to declare optional argument. Programming की दुनिया को ये वाला लफ्ज़ O P T I O N A L optional पढ़ के ही पता चलेगा कि ये ऑप्शनल आर्गूमेंट है। अगर इसकी वैल्यू आ रही है तो फिर भी ठीक है, अगर इसकी वैल्यू नहीं आती तो फिर भी ठीक है। The syntax for declaring optional argument is as follow. उसका सिंटैक्स ये है। सबसे पहले हमने एस यू बी सब लिखना है, ये रिजर्व कीवर्ड है। फिर प्रोसीजर का नाम या फंक्शन का नाम जो भी हमने लिखना है वो लफ्ज़ कीवर्ड लिखना है ऑप्शनल, ये मस्ट लिखना है तभी वो काम करेगा सही तरह। और आगे वेरिएबल का नाम कोई भी A B C X Y Z लिखना है। एज कीवर्ड है और उसकी डाटा टाइप इंटीजर या स्ट्रिंग। इसके अंदर जो भी आपने स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करानी है वो आएंगे, जितनी भी आपने स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करानी है और एंड हुए एंड साहब आएगा, जिसका ये पता चलेगा कि आपका प्रोसीजर या आपका फंक्शन खत्म हो गया। एग्जाम्पल दी गई है कि सबसे पहले हमने सब लिखा जो कि कीवर्ड है, पी आर ओ प्रो, यानी कि कोई एक उसने प्रोसीजर के लिए नाम लिख दिया, और इधर ऑप्शन का कीवर्ड लिखा है, एन एक वेरिएबल है, उसकी डाटा टाइप इंटीजर है, तो मैसेज बॉक्स ये शो करवाएगा एन की वैल्यू और एंड सब। इस तरह ये काम करेगा। इसके एग्जाम्पल देख लेते हैं एक। Write a program to declare a subgroup that accept two optional arguments and display their sum. ऐसा प्रोग्राम जो दो ऑप्शनल आर्गुमेंट एक्सेप्ट करता है और बाद में उनका सम शो करवाता है। The program call it's by providing different number of parameter. तो फिर इस प्रोग्राम को कॉल करें एक ही प्रोग्राम को डिफरेंट नंबर ऑफ पैरामीटर दे के, वो कैसे अभी हम देखते हैं। ये फॉर्म बनाया, उसके ऊपर एक आपने बटन लगाना है, बटन के ऊपर आपने कोई उसकी कैप्शन रख देनी है कॉल प्रोसीजर। एक जनरल सेक्शन के अंदर हमने जो डिक्लेरेशन करनी है वो इस तरह की होगी। जनरल डिक्लेरेशन को हम बाद में देखते हैं, पहले हम अपने मेन पे आ जाते हैं। बटन के क्लिक इवेंट के ऊपर यानी कि कमांड वन के क्लिक इवेंट के ऊपर हमने ये कोडिंग की कि कॉल किया सबसे पहले माई प्रो को। माई प्रो क्या है, एक प्रोसीजर है, वो के इधर है ये वाला, इसको कॉल किया। फिर माई प्रो को कॉल किया, उसके अंदर दस वैल्यू दी। फिर माई प्रो को कॉल किया, उसके दस अंदर वी वैल्यू दी, यानी कि तीन दफ़ा कॉल किया और हर दफ़ा उसके पैरामीटर अलग अलग हैं। यहाँ ज़ीरो पैरामीटर है, यहाँ वन पैरामीटर है और यहाँ टू पैरामीटर है। जब पहली दफ़ा कॉल होगा माई प्रो तो उसके पास कोई वैल्यू नहीं है, वो इधर आएगा, इधर देखेगा कि इसके पास दो इसको वेरिएबल चाहिए।
दो वेरिएबल चाहिए लेकिन दो दोनों ऑप्शनल हैं, ऑप्शनल और ये भी ऑप्शनल। जब दोनों ऑप्शनल हैं तो उसको एरर करने का कोई मकसद नज़र नहीं आता कि मैं किस चीज़ का एरर करूं। तो फिर क्या करेगा, एक वेरिएबल डिक्लेयर किया जिसके अंदर सम होगा दोनों का। ये हमने अपनी पास से प्रोग्रामिंग लिखी है कि इसको कहते हैं स्टेटमेंट, जो हमने स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करानी थी। सबसे पहले एक वेरिएबल डिक्लेयर किया आर, जिसके अंदर हमने सम रखना था किस चीज़ का, एन और एम, जो कि वैल्यू इधर से और इधर से आनी थी। अब चूंकि वैल्यू नहीं आई तो ये ज़ीरो ज़ीरो है और आर के पास डेफिनेटली ज़ीरो आएगा, तो यहाँ शो करवा देगा ज़ीरो। तो जब पहली दफ़ा रन होगा तो उसका रिजल्ट आएगा ज़ीरो। फिर जब उसको कॉल करेंगे माई प्रो को, एक वैल्यू की दस, तो दस हमेशा जो तरतीब होती है उसी तरतीब से वैल्यू जाती है, यानी कि जैसे जैसे कामा कामा सेपरेट करते जाते हैं। चूँकि हमने एक ही वैल्यू दी है दस और यहाँ पहले में आ जाएगी दस और ये ज़ीरो रहेगी। जब एन यहाँ दस आया, दस जमा ज़ीरो जो भी आया वो आर को दे दे तो अब वैल्यू आएगी दस, तो इधर प्रिंट हो जाएगा दस। जब तीसरी दफ़ा कॉल किया तो इसको दो पैरामीटर शो करवाए। जब दो पैरामीटर गए तो पहली वैल्यू पहले पैरामीटर को चली जाएगी, दूसरी वैल्यू दूसरे पैरामीटर को चली गई, जी इसको दस है और इसकी बीस है, तो ये दोनों मिलके अब आर की वैल्यू कर देंगे तीस और यहाँ शो करवा देंगे तीस। तो इस तरह आपके पास चॉइस होती है कि आप कोई पैरामीटर देना चाहते हैं या नहीं देना चाहते, ये आपकी मर्ज़ी है, लेकिन वहाँ शो ज़रूर होता है कि आप ये वैल्यू दे दें। अगर ना भी देंगे तो कोई एरर नहीं आएगा, यानी कि आपके पास ऑप्शन होती है, इसलिए इसको ऑप्शन पैरामीटर्स कहते हैं। हो इस वर्क, ये मैंने आपको बता दिया कि किस तरह उसने काम किया था। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।
अगर कोई क्वेश्चन है कंप्यूटर साइंस के मुतल्लिक वो पूछे। दिए गए क्विज़ के आंसर कमेंट्स करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपनी क्लास वालों के साथ शेयर करें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सज्जाद अहमद की तरफ से सबको सलाम पहुँचे। Visual Basic का चैप्टर नंबर टेन और उसका लेक्चर नंबर फिफ्टी फोर है। After watching this video, you will be able answer these question. Visual Basic does not allow default value for option. Yes or no. Default values also shows data types. Yes or no. Visual Basic allow default value for option. Yes or no. चलें स्टार्ट करते हैं। Default values for optional arguments. पहले हमने देखा था ऑप्शनल आर्गूमेंट्स क्या होते हैं। अब अब ऑप्शनल आर्गूमेंट के अंदर एक नई टाइप आ गया डिफ़ॉल्ट वैल्यू, यानी कि ऐसी वैल्यू होती है जो आपने ऑप्शनल तो डिक्लेयर कर दी है, लेकिन अगर कोई यूज़र नहीं डिफाइन करता या नहीं या डाटा नहीं देता, अगर यूज़र ऑप्शनल पैरामीटर का डाटा नहीं देता तो बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि हमें वैल्यू चाहिए होती है, तो हमने कोई ना कोई एक डिफाइन करके रख दी होती है, तो फिर ऑटोमेटिक प्रोग्राम उसको उठा लेता है। फॉर एग्जांपल अगर किसी ने पीपीएस का टेस्ट देना है तो वो अगर पंजाब में है तो ऑप्शनल है कि वो किसी भी सेंटर को सिलेक्ट करता है जो उसके नज़दीक है, लेकिन अगर वो कोई नहीं सिलेक्ट करता तो ऑटोमेटिक वो लाहौर का सिलेक्ट हो जाए।
तो इस तरह की जो प्रोग्रामिंग की कंसेप्ट है उसके अंदर ये एक बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू डिफाइन करके रख दी जाती है कि अगर यूज़र कोई भी ना डिफाइन करे या कोई भी ना सिलेक्ट करे तो बाय डिफ़ॉल्ट कोई एक आ जाएगी। The syntax of specifying default value for the optional argument is as, इस तरह उसका सिंटैक्स होता है सब। ये पहले भी हमने देखा प्रोसीजर का नाम, ऑप्शनल कीवर्ड आएगा, वेरिएबल का नाम, एज उसकी डाटा टाइप। लेकिन यहाँ एक चीज़ एक्स्ट्रा है जो कि ये शो करेगी कि इसकी वैल्यू ये है। पहले ये चीज़ नहीं थी होती, पहले ये सिंपल होता था कि इतना। अब ये एक्स्ट्रा चीज़ ये बता रही है कि इसके अंदर कोई ना कोई वैल्यू ऐसी आ गई है जो कि बाय डिफ़ॉल्ट डिफाइन कर दी गई है, और इनके अंदर स्टेटमेंट्स या कोई पाँच छः स्टेटमेंट होंगे, जितनी भी स्टेटमेंट है वो एग्जीक्यूट होंगी और एंड सब। ये लिखते कैसे हैं इस तरह, सब माई प्रोसीजर ऑप्शनल ऐसे ही एन एज इंटीजर, ये चीज़ एक्स्ट्रा है इज इक्वल टू टेन। ये शो कर रहा है कि इसकी वैल्यू टेन है, यानी कि यूज़र ने कोई वैल्यू नहीं दी तो ऑटोमेटिक इसकी वैल्यू टेन आ जाएगी। एग्जाम्पल देख लेते हैं हम कि write a program to declare function that accept an optional parameters with the default value. ऐसा प्रोग्राम लिखें जिसके अंदर एक फंक्शन होगा जो कि एक तो वो वैल्यू लेगा आर्गूमेंट के अंदर ऑप्शनल, और दूसरी वो डिफ़ॉल्ट भी उसमें कोई ना कोई होनी चाहिए। तो जनरल डिक्लेरेशन के अंदर ये वही चीज़ है कि पहले हमने माई फन का एक फंक्शन बनाया जिसके अंदर हमने ऑप्शनल लिखा कि ये ऑप्शनल पैरामीटर है और इसके अंदर इंटीजर टाइप का जो वेरिएबल है उसकी वैल्यू बाय डिफ़ॉल्ट सौ है। फिर मैसेज बॉक्स शो करवा दिया वैल्यूज़ और पैरामीटर इज़, जो भी एन की वैल्यू होगी वो। पहले तो कोई भी ना अगर किसी ने वैल्यू दी तो वो सौ की सौ डिफ़ॉल्ट वैल्यू शो करवा देगा, लेकिन अगर किसी ने कोई वैल्यू दी तो वो वो वैल्यू शो करवाएगा। अभी इसको देख लेते हैं। प्राइवेट सब कमांड यानी कि क्लिक इवेंट के ऊपर हमने क्या किया, सबसे पहले माई फन को कॉल किया बगैर किसी पैरामीटर के, तो क्या करेगा वो वहाँ से सौ वैल्यू पिक कर लेगा। फिर उसके बाद दोबारा हमने माई फन को कॉल किया, वो पाँच वैल्यू साइन की, तो सौ को वो ओवर राइट करके अब पाँच को शो करवाएगा या पाँच आगे पास कर देगा। तो इधर जब पहली दफ़ा हमने सौ कुछ नहीं दिया तो उसकी सौ वैल्यू आएगी, लेकिन जैसे हमने पाँच दिया तो उसकी पाँच वैल्यू आ जाएगी। ये बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू है सौ और ये यूज़र डिफाइंड वैल्यू है पाँच। How it work ये मैंने आपको बता दिया। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।
अगर कोई क्वेश्चन है कंप्यूटर साइंस के मुतल्लिक वो पूछे। दिए गए क्विज़ के आंसर कमेंट्स करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपनी क्लास वालों के साथ शेयर करें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सज्जाद अहमद की तरफ से सबको सलाम पहुँचे। Visual Basic का चैप्टर नंबर टेन और लेक्चर नंबर फिफ्टी फाइव है।
After watching this video you will be able answer to this question. Visual Basic provides option for named argument, yes or no. User can provide arguments in any order for named argument, yes or no. Colon sign, ये वाला साइन जो है must be written in name argument, yes or no. चलें स्टार्ट करते हैं। नेम्ड आर्गूमेंट, पहले हमने देखा था कि पहले आर्गूमेंट पास करते हैं, उसके बाद हमने देखा था कि हमने ऑप्शनल आर्गूमेंट पास करने हैं। ऑप्शनल आर्गूमेंट के बाद हमने देखा कि ऑप्शनल आर्गूमेंट के साथ कोई बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू दे दी जाती है। अगर कोई वैल्यू ऑप्शनल के तौर पर कोई नहीं भी देता तो बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू वो पिक कर लेगा। अब एक नया कंसेप्ट है नेम्ड आर्गूमेंट, यानी कि जो हम आर्गूमेंट पास करते हैं उसका कोई ना कोई नेम रख दिया जाए। Visual Basic provides the option of named argument. Name arguments की Visual Basic फैसिलिटी देता है as shortcut for typing argument value. With the name argument the user can provide the arguments in any order assigning a value to the named argument. यानी कि पहले जो कंसेप्ट था उसके अंदर जितने भी वो आर्गूमेंट होते थे उनके अंदर कॉमा के ज़रिए सेपरेट जितने भी हुए थे उनके अंदर उस हिसाब से वैल्यू जो है असाइन हो जाती थी। फ़र्ज़ करें यहाँ अगर चार हैं तो चार पहली वैल्यू पहली को जाएगी, दूसरी दूसरी को, तीसरी तीसरी को, चौथी चौथी को। तो ये तो तब ठीक है अगर कोई जानता है कि मैंने अब कौन सी वैल्यू देनी है, फ़ोन नंबर देना है या नेम देना है या क्लास देनी है या मार्क्स देने हैं, तो फिर तो ठीक है। लेकिन अगर किसी को नहीं पता कि पहले कौन सी वैल्यू देनी है, दूसरी कौन सी देनी है, तीसरी कौन सी देनी है, तो इस तरह फिर थोड़ा बहुत कन्फ्लिक्ट आएगा कि वो नेम की जगह मोबाइल नंबर डाल रहा होगा, मोबाइल नंबर की जगह ईमेल डाल रहा होगा। तो इससे बचने के लिए एक तकनीक इस्तेमाल की जाती है, उसको कहते हैं नेम्ड आर्गूमेंट। यानी आर्गूमेंट्स का आप नाम रख देते हैं और फिर वही आर्गूमेंट सेम एग्जैक्ट लोकेशन पे जाकर बैठ जाता है। चलें इसको हम देख लेते हैं आगे कैसे चलते हैं ये। The syntax of using named argument is as follow. उसका सिंटैक्स ये है कि फंक्शन का नेम होगा और आर्गूमेंट के साथ ये कॉलन इज इक्वल टू ये वैल्यू, यानी कि यहाँ आर्गूमेंट का आपने बता देना कि ये आर्गूमेंट की वैल्यू ये वाली है। चलिए स्टार्ट करते हैं इसमें। Write a program to declare a function that accept two named parameters. दो पैरामीटर होंगे नेम्ड वाले। तो program call the function two time. Program दो फंक्शन को कॉल करेगा और उनको डिफरेंट सीक्वेंस में वैल्यू दी जाएंगी। ऐसे ही हमने फॉर्म बनाया और इसके क्लिक इवेंट के जनरल के ऊपर आप देख रहे हैं कि जनरल के ऊपर हमने कैसे काम करना है कि एक फंक्शन है जिसका नाम माई फन है, इसको मेन फंक्शन की लाइन, इसको मेन कोडिंग वाली विंडो से कॉल किया जाएगा माई फन का, और m as integer, n as integer, और इसको दो पैरामीटर दिए जाएंगे। ये ऑप्शनल नहीं है, ये नेसेसरी है, लेकिन इनकी आगे पीछे तरतीब हो जाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। यानी कि जो एम होगा वो एम को मिलेगा, जो एन होगा वो एन को मिलेगा। तो जो एम इधर आएगा वो एम की वैल्यू शो कराएगा, ये मैसेज बॉक्स है, और जो एन होगा वो एन की वैल्यू शो करवाएगा इधर। बेशक हम पहले एन की वैल्यू दें या एन की वैल्यू दें या एन की पहले दें या एम की बाद में दें, लेकिन वैल्यू उन्होंने एम वाली एम को ही जाएगी, एन वाली एन को ही जाएगी।
पहले कंसेप्ट ये था कि जो पहले आता था उसको पहले मिल जाती थी, लेकिन अब ऐसा नहीं है। हमने एक नाम रख दिया, एक आइडेंटिफाई दे दिया कि तुमने इसी के पास ही जाना है। तो ये मेन विंडो है क्लिक इवेंट के ऊपर हमने इसमें क्या किया, माई फन को कॉल किया, पहले 10 और 20 वैल्यू दे के और फिर 1 और 2 दे के। जब 10 और 20 दी तो जो 10 है वो पहले के पास चली गई, जो 20 दी वो दूसरे के पास चली गई। ये था नॉर्मल तरीका। लेकिन जब हमने माई फन को कॉल किया किसके साथ, कॉलन साइन इक्वल टू कोई वैल्यू और फिर कॉलन साइन इक्वल टू कोई वैल्यू, यानी कि अब हमने बता दिया कि एन तुमने इसके पास ही जाना है, 1 के पास, एम तुमने 2 के पास ही जाना है, यानी कि एन तुमने अपने पास 1 ही रखना है और एम तुमने अपने पास 2 ही रखना है। बेशक आगे जाके एन पहला आ रहा है या एम पहला आ रहा है, उससे कोई उसको फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। तो सेम इसी तरह पर देख लें कि हमने एन पहले साइन की लेकिन यहाँ एन बाद में शो करा रहा है, और एम बाद में साइन की और यहाँ एन और यहाँ एम पहले शो करवा रहा है, यानी कि इसमें तरतीब से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसमें हमने नाम रख दिए जाते हैं कि तुमने इसी के पास जाना, तो फिर वो ऑटोमेटिक उसके पास चला जाता है। ये कैसे काम करता है ये मैंने आपको पहले बता दिया। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।
अगर कोई क्वेश्चन है कंप्यूटर साइंस के मुतल्लिक वो पूछे। दिए गए क्विज़ के आंसर कमेंट्स करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपनी क्लास वालों के साथ शेयर करें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सज्जाद अहमद की तरफ से सबको सलाम पहुँचे। Visual Basic का चैप्टर नंबर 10 और लेक्चर नंबर 56 है। After watching this video you will be able to answer these question. Unlimited arguments allowed in Visual Basic, yes or no. Param array is a keyword, yes or no. We cannot pass an array as a argument, yes or no. चलें स्टार्ट करते हैं। इंडेफिनिट आर्गूमेंट्स यानी कि ऐसे आर्गूमेंट जिनकी तादाद मालूम ना हो वो कितने हैं, एक है, दो है, तीन है, चार है या अनलिमिटेड है। हमने पहले जितने भी क्वेश्चन किए थे उनके अंदर जो भी आर्गूमेंट पास करते थे वो सेपरेट कॉमा के साथ करते थे, और वो एक हो सकता था, दो हो सकते थे, तीन हो सकते थे, जितने भी थे उनके दरमियान कॉमा डाल सेपरेट करके उनको पास करते थे। लेकिन अगर हमें आर्गूमेंट्स की तादाद मालूम ना हो, यानी कि किसी ऐसी जगह ऐसे सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ गई है जिसकी जगह हमें ये नहीं पता कि कितने आर्गूमेंट पास होने हैं, तो हम वहाँ इंडेफिनिट आर्गूमेंट की तकनीक लगाते हैं। Generally, the number of the argument in the procedure call must be the same as in the precise specification. The param array keyword is used to specify a procedure that can accept any number of argument. यानी कि नॉर्मली तो हमें पता होता है कि कितने आर्गूमेंट्स आने हैं, लेकिन अगर ना पता हो तो हम वहाँ एक ही वर्ड यूज़ करते हैं पारम अरे का। सिंटैक्स क्या है इस चीज़ के लिए? The syntax of using indefinite argument is as follow. Function name, function का नेम आएगा और पारम अरे जो कि एक कीवर्ड है और आर्गूमेंट का नाम, उसके अंदर जितनी भी स्टेटमेंट हमने एग्जीक्यूट करानी है, जो भी प्रोग्राम एग्जीक्यूट कराना है वो लिखेंगे, और एंड फंक्शन, जिसका मतलब होगा कि हमारा फंक्शन ख़त्म हो गया। एक एग्जांपल हल कर लेते हैं। ये वही चीज़ है, एक बटन लगाया, बटन के क्लिक इवेंट के ऊपर ये मेन जो विंडो है ये कॉल होगी।
जब ये कॉल होगी तो उसके अंदर पहले सबसे पहले क्या लिखा हुआ है, C A double L call S U M, यानी कि एक प्रोसीजर को कॉल किया गया है, उसका नाम सम है और उसके अंदर तीन आर्गूमेंट्स दिए गए हैं। अब ये अपने अंदर सम को ढूंढेगा कि सम किस जगह है। तो सबसे पहले ये इधर आएगा सम के पास और सम के आगे कीवर्ड है प्रोम अरे और साथ ही इसने एन एन यू एम और एन यू एम और साथ ही छोटी ब्रैकेट्स लिखी हुई हैं। प्रोम अरे कीवर्ड्स का मतलब यही है कि यहाँ जितने मर्जी पैरामीटर्स आ सकते हैं। चूँकि हमने ऐसा प्रोग्राम लिखा है जिसके अंदर पता नहीं कितने पाँच हैं, दस हैं, बीस हैं, जितने भी पैरामीटर आएंगे उन सबको जमा करके उसका सम शो करवाना है। तो सम शो करवाने के लिए हमने एक वेरिएबल डिक्लेयर कर दिया जिसका नाम एस है और वो इंटीजर टाइप का है। उसके अलावा फिर हमने इसके अंदर लूप लगा दी, फॉर लूप, कहाँ से लेके कहाँ तक, ज़ीरो से लेके अनबाउंड, और ये नंबर जो आ रहा है नीचे से, यानी कि ये वाले नंबर जो हैं इसको एन यू एम का नाम दे के इस जगह एक्सेस कर दिया। अब नम के अंदर पता नहीं कितने नंबर है, तो इसलिए कोई लिमिट का नहीं पता कि कितने तक फॉर लूप चलनी है। तो उसके लिए कीवर्ड यूज़ किया अनबाउंड का, यानी कि ज़ीरो से लेके अनबाउंड तक फॉर लूप चलेगा और हर दफ़ा क्या करेगा, जो ये नंबर आया है उसका आई इंडेक्स, आई क्या है, आई पहले ज़ीरो है, फिर वन है, फिर टू है, फिर थ्री है, इस तरह। तो ये अरे की सूरत में एक तरह का है और हर दफ़ा आई का ज़ीरो इंडेक्स से वन इंडेक्स से थ्री, टू इंडेक्स से थ्री इंडेक्स से होते हुए ये हर दफ़ा जितनी भी वैल्यू आएंगी उसको एस के अंदर स्टोर करता जाएगा और एट द एंड जो भी वैल्यू आएगी वो एस के अंदर आ जाएगी। तो इस तरह क्या होगा कि हमारे पास जितने भी आर्गूमेंट्स जिनकी हमें तादाद मालूम नहीं है उनको भी हम हैंडल कर सकते हैं। तो इस तरह हम देख सकते हैं, जिस तरह अगर पहले ये चलेगा तो पहले दस आएगा इधर नम में और एस में पहले स्टार्टिंग में ज़ीरो होगा, दस आएगा, दूसरी दफ़ा जब फॉर लूप चलेगा तो बीस भी आ जाएगा, बीस और दस तीस हो जाएगा, तीसरी दफ़ा जब फॉर लूप चलेगा तो इसके अंदर तीस आ जाएगा, तो ये टोटल साठ हो जाएंगे। मैसेज बॉक्स शो हो जाएगा कि सम इज़ और सिक्सटी आगे आ जाएगा। दोबारा फिर कॉल फंक्शन होगा ये वाला, सेम सूरत हाल वही होगी, यहाँ तक साठ आया था और चालीस आएगा दोबारा, फिर सौ हो जाएगा, फिर पचास ऐड होगा तो एक सौ पचास हो जाएगा। तो इसका आउटपुट कुछ इस तरह आएगा, सम इज़ साठ और सम इज़ एक सौ पचास। हाउ इट वर्क, ये कैसे काम करता है ये मैंने एक्सप्लेन कर दिया कि एक ही वर्ड है पैरामीटर का, जिसका मतलब ये होता है कि वो अनडिफाइंड या अनबाउंड नंबर है पैरामीटर्स के। तो नम जो है एक अरे की टाइप जिसके अंदर हम इंडेक्सेस के ज़रिए हर एलिमेंट को एक्सेस करते हैं। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।
अगर कोई क्वेश्चन है कंप्यूटर साइंस के मुतल्लिक वो पूछे। दिए गए क्विज़ के आंसर कमेंट्स करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपनी क्लास वालों के साथ शेयर करें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सज्जाद अहमद की तरफ से सबको सलाम पहुँचे। Visual Basic का चैप्टर नंबर टेन और लेक्चर नंबर फिफ्टी सेवन है। After watching this video, you will be able to answer this quiz. A function cannot accept any array as an argument. Yes or no. Array must be two-dimensional. Yes or no. Array keyword is mentioned in syntax. Yes or no. Passing array as argument. पहले हमने जितने भी क्वेश्चन किए उसके अंदर एक टाइम पे सिर्फ एक वेरिएबल को पास किया जाता था या एक से ज़्यादा वेरिएबल को पास किया जाता था, यानी कि अरे पास नहीं थी की जाती, हर दफ़ा वेरिएबल ही पास किया जाता था। तो इस कंसेप्ट में हम देखेंगे कि किस तरह आर्गूमेंट के तौर पर पूरी की पूरी एक अरे पास कर दी जाती है। सिंटैक्स उसका इस तरह है, फंक्शन का नेम आएगा और अरे का कीवर्ड आएगा इधर और उसकी डाटा टाइप आएगी, बस इतना ही है। और उसके अंदर आप फिर जितनी स्टेटमेंट हमने एग्जीक्यूट करानी है, जो भी काम करना है वो आएंगे और एंड फंक्शन। इसकी एग्जांपल देख लेते हैं। Write a program that input five numbers in array and passes the array to be sub procedure. The procedure display all numbers in array and their sum of the form. यानी कि पांच नंबर अरे में होंगे और उनको एक प्रोसीजर को पास करेंगे और उनका फिर सम शो करवाएंगे। ये जनरल डिक्लेरेशन के अंदर है सब कुछ। पहले हम मेन विंडो को देख लेते हैं। ये मेन विंडो है प्राइवेट कमांड में। सबसे पहले क्या होगा, एक अरे डिक्लेयर की जाएगी जिसके अंदर चार लिखा है, इसका मतलब है ये ज़ीरो से लेकर चार तक अरे होगी, मतलब पांच एलिमेंट होंगे। फॉर लूप चला आई ज़ीरो से लेकर फोर तक, यानी कि पाँच दफ़ा आई का चलेगा वैल्यू, यानी कि पाँच दफ़ा अरे चलेगी और हर दफ़ा आई की वैल्यू चेंज होती जाएगी, पहले ज़ीरो फिर वन टू थ्री फिर फोर। हर दफ़ा क्या करेगा, इनपुट बॉक्स के ज़रिए वैल्यू लेगा एंटर नंबर की तरह। एंटर नंबर शो करवा के पहली वैल्यू पहले इंडेक्स में चली जाएगी, फिर दूसरी वैल्यू दूसरे इंडेक्स में, तीसरी तीसरी चौथे, इस तरह हर इंडेक्स में एक एक वैल्यू चली जाएगी, पांच वैल्यू ले लेंगे। फिर क्या किया, एक प्रोसीजर को कॉल किया जिसका नाम सम है और उसको एन पास कर दिया। अब एन क्या है, एक अरे है जिसके अंदर पांच एलिमेंट्स हैं। ये सम को ढूंढेगा कि सम मेरे अंदर है तो इधर आएगा तो सम और साथ उसको अरे मिल जाएगी एन की, वो उसकी टाइप है इंटीजर। क्योंकि हमने सम भी शो करवाना है तो उसके लिए हमने एस डिक्लेयर कर दिया एज इंटीजर टाइप का। पहले हमने प्रिंट करवा दिया वैल्यू इन दी अरे, यानी कि सम करने से पहले हमने उनकी वैल्यू शो करवा दी। वो कैसे, फॉर लूप लगाया आई ज़ीरो से लेके अनबाउंड अरे, यानी कि जहाँ नहीं पता कि कितने नंबर एलिमेंट हैं तो वहाँ हम अनबाउंड लगा देते हैं। तो हर दफ़ा पहले ज़ीरो इंडेक्स आएगा अरे का, पहले ज़ीरो इंडेक्स आएगा आई का और उसको जमा करवा देंगे एस के अंदर। और हर दफ़ा हम क्या करेंगे, अरे का एलिमेंट भी प्रिंट करवाते जाएंगे, जो भी अरे के अंदर आई का एलिमेंट है, यानी कि ज़ीरो पे ज़ीरो, वन पे वन, टू पे टू, थ्री पे थ्री, फोर पे फोर एलिमेंट।
जब फॉर लूप कंप्लीट हो जाएगा फिर हमने सम को शो करवा देना है, sum of the array is, और साथ ही एस की वैल्यू शो करवा देनी है जो कि इसके अंदर आई है। इस तरह आ जाएगा कि अगर पाँच वैल्यू किसी ने एंटर किया, दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, तो पहले उनकी वैल्यू शो होंगी और फिर एंड पे उनका सम शो हो जाएगा। हाउ इट वर्क्स ये मैंने बता दिया है। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।
अगर कोई क्वेश्चन है कंप्यूटर साइंस के मुतल्लिक वो पूछे। दिए गए क्विज़ के आंसर कमेंट्स करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपनी क्लास वालों के साथ शेयर करें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सज्जाद अहमद की तरफ से सबको सलाम पहुँचे। Visual Basic का चैप्टर नंबर टेन और लेक्चर नंबर फिफ्टी एट है। After watching this video you will be able answer this question. चलें स्टार्ट करते हैं। Passing element of array as argument. यानी कि पहले हमने पूरी की पूरी अरे एज ए आर्गूमेंट के तौर पर पास की थी, लेकिन अब अगर हमने अरे के अंदर कोई ख़ास एलिमेंट या पर्टिकुलर कोई एलिमेंट पास करना है तो वो किस तरह पास करेंगे। Individual elements of an array can be also pass to procedure या फंक्शन, यानी कि अरे का कोई एक ख़ास इंडिविजुअल एलिमेंट या पर्टिकुलर एलिमेंट भी हम एज ए आर्गूमेंट के तौर पर पास कर सकते हैं, फंक्शन को भी और प्रोसीजर को भी। उसके लिए हम कोई एग्जांपल देख लेते हैं। Write a program that input five number in array and pass this value to a function one by one. The function return the square of the value to the print it. हमने ऐसा प्रोग्राम लिखना है जो अरे के अंदर हर एलिमेंट को पकड़ेगा और उसका स्क्वायर हमें रिटर्न करेगा। तो फॉर्म को बनाया इस तरह ही एक बटन लगाया, बटन की क्लिक इवेंट के ऊपर हम कोडिंग देख लेते हैं। क्लिक इवेंट के ऊपर ये आएगा, सबसे पहले हमने अरे डिक्लेयर कर दी पाँच नंबर की, यानी कि ज़ीरो से लेकर फोर वाली। फॉर लूप लगा के पहले हमने पाँच नंबर ले लिए यूज़र से, फिर दूसरा लूप लगाया, उसके अंदर हमने एक प्रोसीजर को कॉल किया या फंक्शन को कॉल किया जिसका नाम है S Q U A R E और उसके अंदर अरे पास कर दी ये वाली। अब ये देखिएगा कि मेरे अंदर कोई ऐसा प्रोसीजर या फंक्शन है जिसका नाम S Q U A R E है, तो इधर आके देखेगा कि इसके अंदर ये वाला प्रोसीजर अवेलेबल है, ये जनरल डिक्लेरेशन के अंदर है, और एन एज इंटीजर जो कि इसको रे मिलेगी या कोई एलिमेंट आएगा साथ। चूँकि हमने वहाँ स्क्वायर स्टोर करना है तो इसलिए हमने वेरिएबल डिक्लेयर कर दिया एस एज इंटीजर टाइप का, और जो भी वैल्यू आएगी एन के अंदर वो उससे उसी से मल्टीप्लाई करके एस को रिटर्न कर देगा और एस दोबारा उसको रिटर्न कर देगा किसको, जो फंक्शन या प्रोसीजर का नाम था। ये हमने पहले पढ़ा था किस तरह वैल्यू रिटर्न करते हैं। आर के पास वैल्यू आ जाएगी और इधर प्रिंट हो जाएगी वैल्यू आर की, तो इधर आ जाएगा, फ़र्ज़ कर किसी ने दो एंटर किया है तो आ जाएगा वैल्यू दो के, पहले वैल्यू दो थी जिसने पहले एंटर की थी और स्क्वायर उसका चार आ जाएगा। फिर इस तरह अगली वैल्यू आएगी, उसका स्क्वायर ये फंक्शन कॉल होगा स्क्वायर वाला, फिर वो इधर आएगा, उसी से मल्टीप्लाई करके एस को स्टोर हो जाएगा और दोबारा टर्न वैल्यू होगी तो दोबारा इधर आके वो आर के पास स्टोर हो जाएगी और आर फिर इधर शो करवा देगा। फ़र्ज़ करें अगला नंबर तीन था तो इधर शो हो जाएगा नाइन।
फिर अगला लूप चला, अगली वैल्यू आएगी, फिर वो स्क्वायर वाला प्रोसीजर कॉल होगा, फिर वो इधर आएगी वैल्यू जो भी होगी उसी को उसी से मल्टीप्लाई करके रिटर्न कर दे रहेगा और इधर आके वैल्यू शो हो जाएगी। तो इस तरह आउटपुट हमारे पास आ जाएगी, value one square one, value two square four, value three square nine, इस तरह। How it work ये मैंने आपको बता दिया, आप इसको मज़ीद पढ़ सकते हैं। Thank you for watching, अल्लाह हाफिज़।
अगर कोई क्वेश्चन है कंप्यूटर साइंस के मुतल्लिक वो पूछे। दिए गए क्विज़ के आंसर कमेंट्स करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपनी क्लास वालों के साथ शेयर करें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सज्जाद अहमद की तरफ से सबको सलाम पहुँचे। Visual Basic का चैप्टर नंबर टेन और लेक्चर नंबर लेक्चर नंबर फिफ्टी नाइन है। पहले हमने जितने भी क्वेश्चन देखे थे उसके अंदर पहले आर्गूमेंट के तौर पर वेरिएबल पास करते थे, फिर आर्गूमेंट के तौर पर हमने अरे पास कर दी और रिटर्न वैल्यू हमेशा एक वेरिएबल ही आता था। लेकिन अगर हमें रिटर्न एक अरे चाहिए तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, चलें देखते हैं। फंक्शन या procedure can return an array. Function या प्रोसीजर एक अरे भी रिटर्न कर सकते हैं। पहले हमने जितने भी क्वेश्चन देखे थे उसके अंदर तमाम के तमाम वेरिएबल ही रिटर्न हो रहे थे। Write a program that input five numbers and array, ये वही चीज़ है जो पहले की थी। And pass the array a function. Function calculate the square of the each element in another array and return the value and return the new array where the value are display on the वहाँ। यानी कि पहले हमने जो क्वेश्चन किया था उसके अंदर हर दफ़ा फंक्शन कॉल होता था और एक टाइम पे एक एलिमेंट रिटर्न हो रहा था, यानी कि एक वेरिएबल। लेकिन इस दफ़ा हमने क्या करना है, ऐसा प्रोग्राम लिखना है जिसके अंदर सिर्फ फंक्शन को एक दफ़ा कॉल किया जाएगा, फंक्शन के अंदर तमाम ऐसी कोडिंग लिखी होगी जिसके अंदर ही पूरी की पूरी अरे स्क्वायर फाइंड करेगी और स्क्वायर फाइंड करने के बाद किसी एक नंबर में स्टोर हो जाएगी और वो मेन फंक्शन को दोबारा रिटर्न होगी। तो क्लिक इवेंट के ऊपर हम पहले एक अरे डिक्लेयर कर लेते हैं इंटीजर टाइप, और रिटर्न वैल्यू के लिए एक अरे डिक्लेयर कर दी इंटीजर टाइप। फॉर लूप के ज़रिए हमने पांच वैल्यू ले ली यूज़र से और एक स्क्वायर को हमने कॉल किया जो एक प्रोसीजर या फंक्शन का नाम है और साथ ही एन उसके अंदर पास कर दिया जो कि एक अरे है। जब इधर आएगा प्रोसीजर के अंदर अरे साथ वैल्यू आ जाएगी उसकी अरे की, और एक नई अरे डिक्लेयर करेगा जिसके अंदर हमने अब इसका स्क्वायर फाइंड करके रखना है। उसका नाम आपने रख लिया एस, यानी कि अरे का नाम है एस। फॉर लूप लगाया और हर दफ़ा क्या किया, अरे के एलिमेंट को अरे के एलिमेंट से ही मल्टीप्लाई करके उसके इंडेक्स के अंदर स्टोर करा दिया। यानी कि पहले इंडेक्स वाली वैल्यू को पहले इंडेक्स में शो, दूसरे वाले को दूसरे में, तीसरे वाले को तीसरे में, चौथे वाले को चौथे में, पाँचवें वाले को पाँचवें में स्टोर करवा दिया। जब फॉर लूप ख़त्म हुआ तो एट द एंड एस के पास एक अरे है, वो रे जो है हमने रिटर्न कर दी किसको, जो फंक्शन या प्रोसीजर का नाम था, वो वैल्यू इधर आएंगी।
और जाएंगी आर के पास। अब स्क्वायर के पास एक अरे थी जो रिटर्न होके आई है, वो अब आर को दे देंगे ताकि मज़ीद कैलकुलेशन कर सकें। अब आर के पास स्क्वायर वाली एक अरे मौजूद है। फॉर लूप लगा के इसके अंदर तमाम एक एक एलिमेंट करके एक्सेस किया और आर की वैल्यू शो करवाई। तो इस तरह उसका आउटपुट शो होगा one four nine sixteen twenty five. तो ये कैसे काम करता है ये मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, आप इसको मज़ीद पढ़ सकते हैं।
अगर कोई क्वेश्चन है कंप्यूटर साइंस के मुतल्लिक वो पूछे। दिए गए क्विज़ के आंसर कमेंट्स करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपनी क्लास वालों के साथ शेयर करें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सज्जाद अहमद की तरफ से सबको सलाम पहुँचे। Visual Basic का चैप्टर नंबर टेन और उसका लेक्चर नंबर साठ है। पहले हमने जितने भी प्रोग्राम देखे थे उनके अंदर जो भी डाटा टाइप पास करते थे एज ए आर्गूमेंट के तौर पर, वो इंटीजर थी या स्ट्रिंग थी या हमें पता था कि वो किस टाइप की है। लेकिन जब हमें ना पता हो कि हमने जो डाटा पास करना है वो किस टाइप का है, या फिर हमें रिक्वायरमेंट ऐसी है कि वो डाटा टाइप डिफाइन नहीं है, यानी कि वो ना ही इंटीजर है, ना ही वो स्ट्रिंग है, ना ही वो ईमेल वाला है, तो फिर यूज़र को इख्तियार दे जाता है कि वो अपनी तरफ से कोई एक डाटा टाइप डिफाइन कर ले, कस्टमाइज डाटा टाइप जो अपनी मर्ज़ी का रखना चाहता है वो रख ले। तो उसके लिए कौन सी तकनीक इस्तेमाल करते हैं, चलें देखते हैं। A user defined data type can also be pass to a procedure या फंक्शन एज ए आर्गूमेंट, कि यूज़र खुद डिफाइन करे कि कौन सी डाटा टाइप मैंने फंक्शन या प्रोसीजर को पास करनी है। Write a program that declare a user defined data type to store our roll number, name and marks, यानी कि रोल नंबर, नेम और मार्क्स, स्ट्रिंग और इंटीजर, स्ट्रिंग इंटीजर का मिक्स अप है ये। It inputs value in the user defined variable and pass it to a subroutine to display it. User defined जो वेरिएबल है उन उनको वैल्यू पास होनी चाहिए। वैसे ही फॉर्म बनाया, उसके ऊपर बटन लगाया और उसके जनरल सेक्शन को छोड़ के पहले हम नीचे आते हैं। जो मेन विंडो है यहाँ आएगा प्रोग्राम, पहले यूज़र एग्जीक्यूट होगा, पहले देखेगा dim R as R E C. R E C आप जिस तरह कह लें कि यूज़र डिफाइन का एक डाटा टाइप है, आर एक वेरिएबल है लेकिन यहाँ अरे है जो भी है और उसकी एक डाटा टाइप है जिसका नाम आर ई सी है। ना ये इंटीजर है, ना ये स्ट्रिंग है, ना ये कोई और है, ना ये फ्लोट है। तो ये एक यूज़र डिफाइंड डाटा टाइप है जिसका नाम आर ई सी है। ये आर ई सी क्या है हम आगे मज़ीद इसको देखेंगे। जैसे ही आर ई सी लिखा जाएगा तो वो देखेगा कि आर ई सी टाइप का मेरे अंदर कोई डाटा टाइप मौजूद है या नहीं। जनरल सेक्शन से वो शुरू करेगा, वो देखेगा कि आर ई सी उसको एक डाटा टाइप मिल जाएगी। R E C data type में के अंदर क्या क्या चीज़ें अवेलेबल हैं, उसमें है roll number R N O as integer type का, नेम एज स्ट्रिंग और मार्क्स एज इंटीजर। यानी कि एक तरह का आप कह लें कि पैक बना के उसने रख दिया कि जिसके अंदर मुख्तलिफ चीज़ें अवेलेबल हैं। यानी कि इस तरह उसने एक डाटा टाइप बना के रख दी। तो जैसे ही मेन विंडो के अंदर dim R as R E C का डिक्लेयर होगा तो वो यहाँ से पिक कर लेगा कि मेरे पास कौन सी डाटा टाइप है, आर ई सी ये वाली है और इसके अंदर क्या क्या अवेलेबल है, ये चीज़ें अवेलेबल हैं। यानी कि जहाँ भी इसको कॉल किया जाएगा तो ये चीज़ें एक्सेसिबल होंगी। एक दो तीन। क्या करेगा, आर डॉट रोल नंबर, यानी कि आर के अंदर जो आर ई सी हमने इधर डिक्लेयर किया, ये आर रोल नंबर, ये भी उसको एक्सेस है, ये भी इसको एक्सेस है, ये भी इसको एक्सेस है। तो आर डॉट रोल नंबर उसके अंदर क्या आ जाएगा, इनपुट बॉक्स के ज़रिए पहले रोल नंबर लेगा, फिर इनपुट बॉक्स के लिए उसका नाम लेगा और उसको नेम में स्टोर कर देगा आर डॉट नेम के ज़रिए। फिर इनपुट बॉक्स के ज़रिए मार्क्स लेगा, उसको स्टोर करेगा आर डॉट मार्क्स के ज़रिए। यानी कि आर एक वेरिएबल है और किस डाटा टाइप का है वो इसके अंदर डिफाइन किया गया है, क्योंकि ये सब कुछ यहाँ से एक्सेस हो रहा है। सब चीज़ें आर के अंदर आ गई। तो फिर उसने कॉल किया किसको, डिस्प्ले को, जो कि प्रोसीजर है, और उसको ये आर पास कर दिया इधर। अब ये देखेगा कि मेरे अंदर कोई D I S P L A Y का एक कोई प्रोसीजर अवेलेबल है या नहीं। जैसे वो इधर आएगा कि उसको एक डिस्प्ले का प्रोसीजर मिल जाएगा और साथ ही उसको एक वैल्यू मिल जाएगी ए वाली, और उसकी टाइप क्या है, आर ई सी। उसके अंदर स्टेटमेंट्स क्या हैं, पहले प्रिंट करवाया रोल नंबर एज इट ऐसे आ जाएगा क्योंकि डबल कोटेशन के अंदर है, कंकैटिनेट किया और ए डॉट रोल नंबर। ए का क्या मतलब है, ए का मतलब ये है जो वैल्यू इधर से आ रही है ये वाली, ये, ये और ये, और डॉट डॉट लगा, डॉट लगा के हम इनके अंदर जो इंडिविजुअल वैल्यू स्टोर की गई थी ये वाली, ये वाली, ये वाली, उनको एक्सेस करते हैं। यानी कि ए डॉट ये roll number, A dot name और ए डॉट मार्क्स। इनको एक्सेस करने के बाद इनको प्रिंट करवाया तो इसका आउटपुट इस तरह कुछ आएगा, रोल नंबर वन उस्मान खलील और मार्क्स सौ। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।
अगर कोई क्वेश्चन है कंप्यूटर साइंस के मुतल्लिक वो पूछे। दिए गए क्विज़ के आंसर कमेंट्स करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपनी क्लास वालों के साथ शेयर करें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सज्जाद अहमद की तरफ से सबको सलाम पहुँचे। Visual Basic का चैप्टर नंबर टेन लेक्चर नंबर सिक्सटी वन है। चलें स्टार्ट करते हैं। पासिंग ऑब्जेक्ट एज आर्गूमेंट। पहले हमने देखा था कि एक वेरिएबल को पास किया जाता है एज ए आर्गूमेंट के तौर पर, फिर उसके बाद देखा था कि अरे पास की गई है एज ए आर्गूमेंट के तौर पर, और अब जो है वो एक ऑब्जेक्ट पास किया गया है एज ए आर्गूमेंट के तौर पर। An object like button, text box and form can also be passed to procedure and function as arguments.
कह रहा है बटन को, टेक्स्ट बॉक्स को, फॉर्म को भी हम फंक्शन के तौर पर आर्गूमेंट के ज़रिए पास कर सकते हैं। फॉर्म वन के ऊपर एक बटन लगाया, बटन के क्लिक इवेंट के ऊपर क्या किया, कॉल किया एक प्रोसीजर को जिसका नाम है माई। वो पहले आएगा माई को पिक करेगा इधर से और साथ इसके गया है एक कमांड। कमांड यानी कुछ भी हो सकता है, बटन भी हो सकता है, फॉर्म भी हो सकता है, टेक्स्ट बॉक्स भी हो सकता है। चूँकि यहाँ कमांड एक बटन के ऊपर आ रहा है तो इसलिए यहाँ कमांड को उसने पास कर दिया। जब इधर आएगा माई को ढूंढेगा और साथ वो देखेगा कि उसको एक आर्गूमेंट भी चाहिए, जो कि आर्गूमेंट इसको इधर से मिल जाएगा बटन को, बी टी एन को, एज ए कमांड बटन। अब बटन जो है वो इसके पास एज ए आर्गूमेंट के तौर पर आ गया है। मैसेज बॉक्स शो करवा दिया यहाँ, the caption of the button is the B T N dot caption. इनके ये जो बटन है इसकी जो कैप्शन है वो उसको अलाउ कर दी गई है कि ये तुम ले लो। ये जो बटन है हमने पास किया उसको, इसकी जो कैप्शन है वो हमने इसको दे दी प्रोसीजर को। तो इधर मैसेज बॉक्स शो हो जाएगा the caption of the button is, ये एज इट आ जाएगा और बटन की कैप्शन जो ये है प्रेस मी ये आ जाएगा। तो इस तरह इसका आंसर आएगा the caption of the button is, और जो प्रेस मी ये जो बटन की कैप्शन थी वो इसको पिक कर लेगा। तो साथ ही प्रोसीजर ख़त्म, और जब इधर आएगा तो फिर प्रोग्राम भी ख़त्म। इसके अलावा एग्जिट सब और एग्जिट फंक्शन क्या चीज़ है। Exit sub and exit function statements are similar to exit for statement. Exit sub is used inside a procedure to exit the procedure abnormally. यानी कि एग्जिट सब को तब इस्तेमाल किया जाता है जब हम किसी भी प्रोसीजर को नॉर्मल तौर पर यानी कि गैर मुतवक्का तौर पर बंद करना चाहते हैं तब। और exit function is used to inside the function for same purpose. और सेम पर्पस इसी का ही एग्जिट फंक्शन क्या है कि हमने कोई फंक्शन बंद करना हो। एग्जांपल देख लेते हैं। Start a new standard E S project, enter a number, यहाँ टेक्स्ट बॉक्स लगा है और ये क्लिक इवेंट के ऊपर ये कोडिंग चलेगी। इधर से स्टार्ट करते हैं। Private sub command click, dim num as integer, यानी कि जो नंबर किसी ने एंटर किया है, text box one dot text के अंदर जो भी टेक्स्ट आएगा उसको हमने दे दिया नम को। अब कॉल किया किसको, क्यूब को। अब देखेगा क्यूब नाम का कोई प्रोसीजर है मेरे अंदर, तो इधर आएगा तो इधर उसको क्यूब मिल जाएगा और साथ उसको एक पैरामीटर भी चाहिए जो कि ये नम के फॉर्म में इधर मिल जाएगा एन को। एन इंटीजर टाइप का है वो उसको मिल जाएगा। अब एन के ऊपर मज़ीद प्रोग्रामिंग होगी। इफ़ एन छोटा है या बराबर है ज़ीरो के, देन एग्जिट सब, तब प्रोग्राम ख़त्म कर दो। यानी कि किसी ने कोई एन नंबर ऐसा एंटर किया है जो नेगेटिव है या ज़ीरो है या ज़ीरो से छोटा है, तो उसी वक्त प्रोग्राम को ख़त्म कर दो। अगर नहीं तो अदरवाइज़ क्या करो, फिर मैसेज बॉक्स शो करवा दो cube is n multiply n multiply n, यानी कि जो भी नंबर आएगा फिर उसको उससे तीन टाइम मल्टीप्लाई करके शो करवा दो। तो इसका आउटपुट किस तरह आएगा, अगर तो इधर कोई ज़ीरो एंटर करेगा तो इधर कुछ भी नहीं शो होगा, लेकिन यहाँ अगर तीन एंटर किया तो उसका क्यूब शो हो जाएगा ट्वेंटी सेवन।
The above example use a procedure that accept number as a argument. If the number is less than या equal to 0, the exit sub statement exit the control from the procedure and nothing happen. इनके कंट्रोल वहाँ से ख़त्म हो जाएगा। Otherwise the cube of the number is display the message box. अगर तो ज़ीरो या ज़ीरो से छोटी रकम है तो वो ख़त्म हो गया, वरना उसका क्यूब शो करवा देगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।
अगर कोई क्वेश्चन है कंप्यूटर साइंस के मुतल्लिक वो पूछे। दिए गए क्विज़ के आंसर कमेंट्स करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपनी क्लास वालों के साथ शेयर करें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सज्जाद अहमद की तरफ से सबको सलाम पहुँचे। Visual Basic का चैप्टर नंबर टेन और उसका लेक्चर नंबर सिक्सटी टू है। चलिए स्टार्ट करते हैं। मॉड्यूल। शुरू में हमने पढ़ा था कि प्रोग्रामिंग लिखने के लिए मुख्तलिफ तरीके हैं जिसके अंदर प्रोग्राम बड़े प्रोग्राम को छोटे छोटे प्रोग्राम में डिवाइड करके रख दिया जाता है, जैसे प्रोसीजर, फंक्शन और मॉड्यूल। दो चीज़ें हम पहले पढ़ चुके हैं और अब ये फाइनल और लास्ट है मॉड्यूल वाली। मॉड्यूल का कंसेप्ट क्या है? A module is a collection of variable, procedures and function that can be used from any part of the application. यानी कि दो तीन चीज़ें। पहली चीज़ तो ये है कि एनी पार्ट ऑफ एप्लीकेशन ये एक्सेसिबल है, मतलब ये ग्लोबल लेवल पे है, कोई भी इसको एक्सेस कर सकता है। दूसरी चीज़ ये है कि ये वेरिएबल के कलेक्शन है, मुख्तलिफ वेरिएबल उसके अंदर हो सकते हैं, मुख्तलिफ प्रोसीजर उसके अंदर हो सकते हैं, इवन के मुख्तलिफ फंक्शन उसके अंदर मौजूद हो सकते हैं। यानी कि मॉड्यूल एक हैवी चीज़ है, बड़ी चीज़ है, बड़ी लाइब्रेरी है जिसके अंदर बहुत सी बुक्स पड़ी हुई हैं। इस तरह समझ लें आप। ये मॉड्यूल को आप इस तरह समझ सकते हैं कि जिस तरह किचन के अंदर अगर पांच कैबिन बने हुए हैं तो पांच बंदों को अलाउ कर दिया जाता है कि आपने अपना अपना कैबिन यूज़ करना है, तो वो एक प्राइवेट का कंसेप्ट आ जाता है जो हमने इधर प्राइवेट कीवर्ड पढ़ा है। लेकिन अगर पब्लिक की बात करें तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि वो हर किसी को अलाउ होती हैं कि कोई भी उसको यूज़ कर सकता है। तो सेम कंसेप्ट मॉड्यूल का उससे आप अटैच करके देख लें। मॉड्यूल ऐसी चीज़ है जो कि पूरी एप्लीकेशन के अंदर हर कोई कोई भी उसको यूज़ कर सकता है, यानी कि एक चीज़ पड़ी हुई है और उसको कोई भी इस्तेमाल कर सकता है। The basic purpose of creating a module is to access its code easily from anywhere, यानी कि उस कोड को किसी भी जगह इजीली एक्सेसिबल बनाना ये मॉड्यूल का बेसिक मकसद है। All variables, function and procedures are declare with public keyword for global access, यानी कि ग्लोबल एक्सेस मतलब फॉर्म के अंदर, प्रोसीजर के अंदर और एप्लीकेशन के अंदर, पूरा पूरे सॉफ्टवेयर के अंदर किसी भी जगह वो एक्सेसिबल होगा। Each module is store independently in the file with dot B A S extension, कि जो भी मॉड्यूल होगा उसकी निशानी ये होगी कि उसके आगे डॉट बी ए एस लिखा होगा। चलिए इसकी एग्जांपल देख लेते हैं। कह रहा है write a program that uses a module to add a function compute, यानी कि मॉड्यूल इस्तेमाल करते हुए एक ऐसा फंक्शन लिखें जिसका नाम कंप्यूट है। The function accept an integer and compute square या cube depending on the choice.
यानी कि जो भी चॉइस बंदा करेगा उसकी चॉइस के मुताबिक उस मॉड्यूल से वैल्यू रिटर्न होगी। The choice is set to the global variable when the user click a button. Choice जो है वो भी एक ग्लोबल होगी। इस तरह हमने फॉर्म बनाया। फॉर्म मतलब एक टेक्स्ट बॉक्स है, और अगर तो वो स्क्वायर का बटन दबाता है तो स्क्वायर इसका शो करवाना चाहिए, अगर वो क्यूब का बटन दबाता है तो क्यूब शो करवाना चाहिए। मतलब ये है कि अगर स्क्वायर का कोई बटन दबाता है तो इसके बटन के अगेंस्ट अलग कोडिंग होगी, अगर कोई क्यूब का बटन दबाता है तो इसके बटन के अगेंस्ट अलग कोडिंग होगी। चलें देखते हैं वो कैसे। ये जनरल सेक्शन के अंदर तो एक वो पड़ा होगा मॉड्यूल, इसको हम बाद में देखते हैं। चलें पहले इसको देख लेते हैं मॉड्यूल को ही। पब्लिक फंक्शन कंप्यूट, ये मॉड्यूल के अंदर एक फंक्शन पड़ा हुआ है कंप्यूट के नाम का। वो क्या करता है, उसका काम ये है कि अगर चॉइस आए स्क्वायर की तो दो दफ़ा मल्टीप्लाई करनी है, अगर चॉइस आए क्यूब की तो तीन दफ़ा मल्टीप्लाई करना है। ये उसका काम है मॉड्यूल का, जो कि पब्लिकली ग्लोबली पड़ा हुआ है, हर किसी को एक्सेसिबल है, किसी भी जगह इसको कॉल किया जा सकता है। स्क्वायर वाले बटन की कोडिंग में आते हैं। कमांड स्क्वायर, इसमें क्या है कि module dot choice is equal to square. जैसे ही कोई स्क्वायर वाला बटन क्लिक करेगा तो सबसे पहले उसको चॉइस मिल जाएगी स्क्वायर की। जब इधर से स्क्वायर की चॉइस मिलेगी तो ये स्क्वायर वाला खाना चल जाएगा। Dim num as integer, text one dot text दे दिया नम को, और नंबर को हमने जो भी टेक्स्ट आया वो दे दिया, और नीचे मैसेज बॉक्स शो करवा दिया स्क्वायर इज एज इट आ जाएगा। और module dot module one dot compute के अंदर जो नंबर है, और कंप्यूट के अंदर क्या है, एक वेरिएबल चाहिए उसको इंटीजर टाइप का। ये देखेगा कि मॉड्यूल वन, जो कि ये मॉड्यूल वन है, मॉड्यूल वन डॉट कंप्यूट, ये मॉड्यूल वन और इसके अंदर जो है वो डॉट कंप्यूट ये वाला प्रोसीजर पड़ा हुआ है। और इसके अंदर क्या चाहिए, एक वेरिएबल जो कि नम की शक्ल में इसको मिल जाएगा एन को, यानी कि एन के ऊपर मजीद कोडिंग होगी। जैसे ये चला स्क्वायर तो उसको ऑलरेडी मिल चुका हुआ था, तो फिर क्या करेगा, उसी को ही उसी से मल्टीप्लाई करके स्क्वायर रिटर्न करेगा। जो वैल्यू आएगी वो कंप्यूट के नेम के फंक्शन को दोबारा दे दी जाती है ताकि वो रिटर्न हो इधर से ऐसे। सेम सूरत हाल यहाँ है, अगर कोई क्यूब वाले बटन पर क्लिक करता है तो क्या होगा, उसको ऑटोमेटिकली क्यूब मिल जाएगा चॉइस को। फिर जो टेक्स्ट बॉक्स आएगा वो नम में चला जाएगा, मॉड्यूल वन डॉट कंप्यूट के अंदर वो नंबर दे दिया जाएगा। वो नंबर जब इधर से आएगा एन के पास, तो एन देखेगा मेरी चॉइस क्यूब है ये वाली, तो इसके अंदर क्या करना है, N into N into N करना है। जो भी आंसर आएगा वो कंप्यूटर को दोबारा असाइन कर दिया जाएगा, तो वैल्यू मैसेज बॉक्स में शो हो जाएगी। जब हम प्रोजेक्ट को रन करेंगे तो इस तरह अगर पाँच एंटर करने पे स्क्वायर दबाएंगे तो पच्चीस आएगा, पाँच एंटर करने पे क्यू दबाएंगे तो एक सौ पच्चीस आएगा। ये बताया गया कि हाउ इट वर्क्स, जो मैंने सादा अल्फाज में बयान करने की कोशिश की है ये वही इंग्लिश में लिखा हुआ है, आप इसको पढ़ सकते हैं। Difference between module and procedures, सादा अल्फाज में यही है कि प्रोसीजर जो है वो कोई वैल्यू रिटर्न नहीं करता। मॉड्यूल के अंदर बहुत ज़्यादा फंक्शन, प्रोसीजर्स, वेरिएबल पड़े होते हैं। चलिए इसको पढ़ लेते हैं। Module is a component that can be added a project.
It provides a simple way to organize function and other program elements such as variable etc. ये सहूलत प्रोवाइड करता है कि आप अपने मखसूस फंक्शन एक ख़ास लाइब्रेरी में रख लें या ख़ास मॉड्यूल में रख लें। कुछ फंक्शन जो आपकी किस कैटेगरी में आते हैं वो अलग अलग कैटेगरी बना के रख लें। It is a set of variable procedure and function that can be used from any part of the application. पूरी एप्लीकेशन में वो कहीं भी एक्सेसिबल है। The basic purpose of creating a module is to access its code easily from anywhere. मकसद यही है कि इसका कोड हर जगह अवेलेबल हो हर किसी के लिए। All variable function and procedure are declare with public keyword and global access. वो पब्लिक कीवर्ड के साथ और ग्लोबल एक्सेस के साथ उनको डिक्लेयर किया जाता है। Each module is store independently in the file with B A S extension. और तमाम कोड बी ए एस एक्सटेंशन की फ़ाइल के अंदर मौजूद होते हैं। A module contain code but no control या other interface element such as form and controls. लेकिन मॉड्यूल का ये है कि इसके अंदर कोई भी फॉर्म वगैरह नहीं होते, यानी कि हमें विजुअली कुछ नज़र नहीं आता उसका, बल्कि उसको सिर्फ यूज़ किया जाता है, उसके अंदर सिर्फ कोड होता है। और प्रोसीजर क्या चीज़ है? Procedure is set of statements that perform specific action. Procedure एक तरह के सेट ऑफ स्टेटमेंट है जो मुख्तलिफ या एक ख़ास एक्शन परफॉर्म करने के लिए बनाया जाता है। Procedures improve the efficiency of programmer by breaking the program into smaller unit that can be used in more than one place. कि प्रोसीजर लिखने का मकसद ये है कि बड़े प्रोग्राम को छोटे में कन्वर्ट करना और a small single task procedure make code easily to reuse, manage, debug and enhance. तो छोटे छोटे मॉड्यूल बना कर रख लिए जाते हैं, उससे क्या होता है कि रीयूजेबिलिटी पे आसानी हो जाती है, मैनेज करना आसान हो जाता है, डिबग यानी कि एरर ढूंढना आसान हो जाता है और उसकी वैल्यू इन्हांसमेंट बढ़ जाती है। There are two kind of procedure. Sub a sub procedure perform an action and function procedure perform an action and return value. दोनों जो हैं वो एक्शन करते हैं किसी न किसी वैल्यू के ऊपर, लेकिन सब प्रोसीजर जो है वो कोई ना कोई वैल्यू रिटर्न नहीं करता, लेकिन जो फंक्शन प्रोसीजर है वो कोई ना कोई वैल्यू रिटर्न करता है। ये इनके दरमियान बेसिक फ़र्क है। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।
अगर कोई क्वेश्चन है कंप्यूटर साइंस के मुतल्लिक वो पूछे। दिए गए क्विज़ के आंसर कमेंट्स करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपनी क्लास वालों के साथ शेयर करें।